Good evening everyone. आज हम तुमसे पहले हैं, हमेशा आप पहले आ जाते हैं और कहते हैं मैम आ जाइए अब। गुड इवनिंग। आज हम पहले हम बोलेंगे फिर आप सबको गुड इवनिंग। कैसे हैं? ये गुड मॉर्निंग नहीं हो रहा है, गुड इवनिंग हो रहा है, हैं? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, पागल कहेंगे जी। नमस्ते, नमस्कार, चरण स्पर्श, thank you. आ जाइए फटाफट शुरू करते हैं। आज आपको बस हमारा vocabulary सेशन, देखिए बहुत सारे बच्चों को ऐसा प्रॉब्लम रहता है वो आपको पढ़ें कैसे, ये समस्या बहुत सारे बच्चों के साथ है कि मैम आ, कोई कुछ तरीका बताता है, याद करते हैं, भूल जाते हैं, शब्दों को कहाँ तक रट्टा मारें। तो एक अगर टेक्निकल मेथड की बात करूँ तो टेक्निकल भी है। जो लोग ऐसा कहते हैं कि vocab तो सिर्फ रट्टा मारने की चीज़ है, तो उनके लिए एक आंसर है कि नहीं भाई टेक्निकल चीज़ है, टेक्निकल वर्ड्स का फॉर्मेशन, उससे ज़्यादा टेक्निकल कुछ है ही नहीं कि वर्ड बना कैसे है। अगर मैं इस बात पे जाऊं तो इस बुक का नाम आपने सुना होगा, Word Power. फटाफट आ जाइए, शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि शायद सब्सक्रिप्शन वालों को ही आज कमेंट का मौका मिले। बहुत ज़्यादा हो जाता है, मैं आप लोगों के कमेंट कर ही नहीं पाती, इसलिए जो जेन्युइन स्टूडेंट्स हैं, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, वही लोग मैसेज कर रहे होंगे आज। जी जी जी, सबको गुड इवनिंग, नमस्ते, merry Christmas, oh to you too, merry Christmas to all of you. कैसे हैं? मैंने तो टॉपी भी लगाई थी क्रिसमस वाली, आप लोगों ने नहीं लगाई रेड कलर की? ये ब्लू कलर की लगा रखी है मैंने, नहीं वो असलियत में तो रेड कलर की भी लगाई थी। जी आपको भी, आपको भी। न्यूज़पेपर कैसे पढ़े? देखिए रीडिंग का अगर कोई सेक्शन, अभी तो मैं रीडिंग के बारे में नहीं बता सकती, पर आप जैसे मेरी स्पोकन वाली क्लासेस देखते हैं तो उनमें मैं रीडिंग मेरे बैच में करवाती भी हूँ, पेड बैच में, और बाकी मैं आपको जनरल यूट्यूब पे बताती भी हूँ कि पेड को कैसे आप रीडिंग पे कैसे सेक्शन पे जा सकते हैं। सबको गुड इवनिंग, नमस्ते, नमस्कार। ठीक है, आज आप पहले कैसे? बस पहले आ गए थे तो हम पहले आ गए, कभी-कभी हम भी पहले आ जाएं तुमसे। चलिए करें शुरू। बता दीजिएगा एक बार सब कुछ ओके है, मेरी आवाज़, मेरी वीडियो, मैं ठीक आ रही हूँ, ठीक लग रही हूँ, वो नहीं ठीक दिख रही हूँ ना तुम्हें, और साउंड भी प्रॉपर है, तो हम क्लास को शुरू करते हैं।
बिल्कुल Basic से, बिल्कुल Basic से मेरे कहने का मतलब ये नहीं कि मैं आपको ए बी सी डी सिखाऊं और ए बी सी डी सिखा के फिर ए फॉर एप्पल सिखाऊं, बी फॉर बॉय सिखाऊं, that's not kind of that. मेरा कहने का मतलब है कि जब आप वर्ड्स को पढ़ना शुरू करते हैं तो एक समस्या आपके पास आती है कि याद नहीं रहते, तो उसका समाधान है ये वाली बुक Word Power पर खुद से पढ़ने की कोशिश ना ही करें तो बेटर है, काफ़ी मोटी बुक हो जाएगी और आप खुद से पढ़ने में आपको आधा तो यही नहीं समझ में आएगा, आधे से ज़्यादा स्टूडेंट्स को उसकी पढ़नी कैसे है। इस बुक का सबसे बड़ा फंडा ये नहीं कि बुक पढ़नी है, इस बुक का सबसे बड़ा फंडा कि पढ़नी कैसे है। इसमें से जो निचोड़ है वो मैं आपको निकाल के यूट्यूब पे भी देती रहती हूँ और पेड Batch में तो ये पूरी बुक भी करवाती हूँ मैं, लेकिन दस दिन में ही ख़त्म कर देती हूँ, ठीक है। दस दिन में वो ख़त्म हो जाती है। अगर उसके निचोड़ की बात करें तो वो दस ही दिन का। फॉर एग्जाम्पल देखिएगा, मान लो आपके पास एक वर्ड है, इसी बुक से मैंने वर्ड उठाए हैं आज, और पढ़ने में अगर मजा आए तो मुझे बता के जरूर जाइएगा कि ये तरीका कैसा लगा, इस तरीके से आप सेटिस्फाई हैं क्या, क्या फील आया। देखिएगा, जैसे कि मैं बोलूं आपको डोल, ये डोल वो डोल नहीं गुड़िया वाली जो आप बचपन में खेला करते थे, गुड्डे गुड़िया का खेल, इस डोल का मतलब आप समझ लीजिए। डोल जैसे कि मैंने बोला Word Power एक बुक है जिसके अंदर रूट वर्ड्स का कलेक्शन है। जल्दी से फटाफट, इतनी देरी से क्यों आ रहे हैं? न्यू Batch कब आ रहा है, न्यू Batch कब आ रहा है? मैम मेरा नाम ले लीजिए, आशिया नाजी, ठीक है, हमें आप पर नाज है। और बताइए, this is Nikhil. Nikhil ये क्लास डेली होगी क्या? क्लास डेली यूट्यूब पे सिर्फ दो ही दिन क्लास होती है। हाँ, पेड Batch में क्लास रहेगी। पेड Batch बेटे आ गया मेरा सत्ताईस दिसंबर से नया पेड Batch है, लाइव Batch आ गया है ना, वो वो वाला, ठीक है, बाद में बताएंगे, अभी इसको समझते हैं। Word Power के अंदर रूट वर्ड्स आते हैं हमारे। इसी तरह मैं एक एग्जाम्पल उठाती हूँ, सेशन नंबर सेवन से मैंने जैसे उठाया फॉर एग्जाम्पल कि डोल एक रूट वर्ड है, किसको इंडिकेट करता है? पेन को। बस आप मुझे देखकर एक बात बताइए कि ये जो वर्ड है डोलफुल, ये सारे वर्ड वो हैं जो आप डेली यूज भी करते हैं एंड the second thing सुनने को भी मिलते हैं, न्यूज़पेपर में भी मिलते हैं और एग्जाम में भी मिलते हैं। तो आप वर्ड में मुझे बस देख के ये बता दीजिएगा एवरीवन कि doldrums, indolent, doleful and condolence, इन सब में, इन चारों वर्ड्स के अंदर आपको क्या कॉमन नजर आ रहा है? एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में सबके सब लिख दें, आपका कुछ घटेगा नहीं, मैं तो बोल ही रही हूँ ना। तो आप भी चार्ट रेट, ये चार्ट रेट मुझे सात सौ क्यों नजर आ रहा है, बढ़ाइए इसे।
भाई देखो एफर्ट दोनों तरफ से, रिश्ते एक तरफ से नहीं चलते, दोनों तरफ से चलते हैं। मैं अपना फर्ज पूरा कर रही हूँ तुम्हें पढ़ाकर, तुम्हें मुझे बताना पड़ेगा, साथ के साथ तुम्हारा थंब चलता रहना चाहिए, जिससे तुम्हारा माइंड, आप वो सोचेंगे कि मैम टाइपिंग से क्या होगा, होगा आपका पूरा कंसंट्रेशन क्लास पर होगा तो आपको समझ अच्छा आएगा, याद रहेगी पूरी क्लास आपको बिना लिखे। मैं गारंटी देती हूँ, पूरी शिद्दत से पढ़ के देखो, पूरी क्लास में पचास साठ सत्तर अस्सी जितने वर्ड कराऊंगी ना, दिमाग में छप जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। पर आप शिद्दत से पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ, ठीक है। Yes, dole is common word, dole is common. इस डोल, ये भी डोल है, यहां पर भी एक डोल नजर आ रही है, यहां पर भी एक डोल नजर आ रही है। मैंने बोला डोल का, डोल एक रूट वर्ड है जिसका मतलब होता है सैड या फिर पेन से रिलेटेड। जैसे बच्चे मैं पहला वर्ड आपको सिखाती हूँ, डोलफुल। डोलफुल का मतलब होता है सैड और अनहैप्पी। कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि डोल मतलब सैड, फुल माने फुल, तो वर्ड तो कहां से बना है, डोल से बना है, तो डेफिनेटली डोलफुल का मतलब होगा फुल ऑफ सैडनेस। तो सैडनेस हो गई, कोई बात नहीं, ये भी दुखी है। अगला हम वर्ड देखेंगे डोलड्रम्स। डोलड्रम्स का मतलब भी क्या है, डोल से ही बना है। डोल का मतलब सैड होता है, तो डोलड्रम्स का मतलब भी बच्चे सैडनेस ही होता है, उदासी होती है। ऐसा कुछ फील होने लगे कि यार मजा नहीं आ रहा है ना, बहुत ही उदास हूं मैं, बहुत टेंशन चल रही है, बोरिंग सा लाइफ में फील हो रहा है, कुछ भी किक नहीं है, है ना, तो वो आपको कहलाता है डोलड्रम्स। वैसे मैं जब आपको नेमोनिक्स में इसको पढ़ाती हूँ तो ऐसे ही पढ़ाती हूँ कि अगर किसी शराबी की डोल दें ड्रम, रम, डोल दें रम, अगर कोई पीने वाला है, रम पी रहा था, कोई दूसरा आया और उसने डोल दी, तो बताइए वो अनहैप्पी हो जाएगा, ऑब्वियसली उसको तो पीने का शौक है, तो वो अनहैप्पी हो जाएगा। तो उस उदासी के लिए भी आप वर्ड यूज कर सकते हैं डोलड्रम्स। तीसरे वर्ड पे आती हूँ कॉन्डोलेंस। कॉन्डोलेंस क्या होता है, आपने सुना भी होगा कि जो किसी के साथ कुछ बुरा हो जाए या फिर समवन किसी भी अपने या किसी पर्सन के साथ, तो सिंपैथी एक वर्ड सुना होगा, राइट। तो सिंपैथी क्या होता है कि दूसरे के दुख में आपको प्रतीत हो कि यार बड़ा ही शोक वाला माहौल है, तो संवेदना या फिर मैं बोलूं शोक, ठीक है। तो ये भी डोल तो मतलब कि दुख, कौन का मतलब टुगेदर, दुख में किसी के साथ हो आप तो होता है कॉन्डोलेंस। आप वर्ड बोलेंगे सोरो, दुखी प्रतीत होना। एंड द नेक्स्ट वर्ड आप देखेंगे मॉर्निंग। अब मॉर्निंग ये M O R N I N G वाला नहीं कि जैसे आप विश करते हैं good morning, it's not good morning, ये एम ओ यू आर वाला है, है ना। तो इस मॉर्न का मतलब होता है किसी के जैसे मरने में कोई मर जाए किसी का हम, तो कैसा प्रतीत होता है, हमें दुख महसूस होता है, ग्रीफ महसूस होती है, तो उसे कहते हैं कॉन्डोलेंस, ठीक है। दूसरी चीज देखेंगे इंडोलेंट, इस वर्ड को बहुत ध्यान से देखिएगा, इंडोलेंट, इन मतलब कि नॉट, इन लगाने से तो वर्ड नेगेटिव हो जाएगा ना। और डोल का मतलब दुख है, तो इसको तो कोई दुख ही नहीं है। इसको दुख इसलिए नहीं क्योंकि ये कुछ करता ही नहीं है। एक ऐसा पर्सन जो निष्क्रिय है, जो काम ही नहीं करता, इनएक्टिव है। बताइए, कर्म जो हम करते हैं, करने से उम्मीद जागृत होती है, उम्मीद होती है तो फिर दुख होता है। जो कुछ करता ही नहीं, जो लेजी है, है ना, साधु संत है, मतलब कुछ नहीं करना उसने, तो कुछ नहीं करना तो उसके पास तो दुख आ ही नहीं सकता। इंडोलेंट टाइप का पर्सन वो होता है जिसके पास किसी भी प्रकार का काम नहीं, किसी भी प्रकार का पेन नहीं। काम का मतलब पेन ही है बच्चे, है ना। देखिएगा, लेजी या फिर इनएक्टिव। मुझे बताइए चारों वर्ड अगर हम ऐसे ही कहीं पे सुनते कि डोलफुल, डॉलड्रम्स, कॉन्डोलेंस, इंडोलेंट, तब आसान होता कि इसका मतलब ये होता है याद कर लो। आप जैसे जनरली करते थे ना कि याद कर लो, रट्टा मार लो, वो आसान है। या फिर ये जो ऐसे हम मिक्सिंग कर दें चीजों की, सिर्फ एक वर्ड याद किया आपने, जादू ही कहते हैं इसे, सिर्फ एक कि डोल का मतलब सैड होता है, आ, पेन होता है, फिर उससे हमने चार वर्ड बनाए और चारों आपके माइंड में शायद सेट हो गए होंगे। अगर सेट हो गए हैं तो मुझे थम्स अप आप प्लीज कमेंट बॉक्स में और लाइक बटन से प्रेस करके मुझे बताइएगा यस मैम आसान है। ऐसे वो क्या पढ़ना बहुत इजी हो गया है कि एक वर्ड याद करो, चार पाँच छः उससे रिलेटेड जितने भी वर्ड हैं वो आपको रिमेंबर हो जाए। इजी है, इजी लगा, गुड फाइन। ये याद ही नहीं होते थे तो तब अगर आप ऐसे पढ़ोगे डायरेक्ट डायरेक्ट तो याद किसको होंगे, किसी को नहीं होंगे। पर आपको तरीका पता होना चाहिए कि वो आपको पढ़ा कैसे जाता है। अगर आपसे कमेंट ना हो पा रहा हो तो हो सकता है कि सब्सक्राइब के लिए कुछ ऑप्शन आ रहा होगा, तो वो बहुत ज़्यादा कमेंट हो जाते थे तो मैं जेन्युइन कमेंट्स भी नहीं ले पाती थी। डेट्स वाई हमने वो चेंज इन लोगों ने कर दिया है, ठीक है। और कुछ फिर फालतू फालतू लोग भी आ जाते हैं। हाँ ठीक है, सबको इजी लगा, यस इजी, वेरी गुड। अब तो नहीं भूलेंगे, चारों वर्ड दिमाग में याद रहेंगे, याद करो, यहाँ नहीं देखना। पहला डॉलफुल, दूसरा डॉलड्रम, कॉन्डोलेंस, इंडोलेंट। चारों बोलो मेरे साथ, डॉलफुल, डॉलड्रम्स, कॉन्डोलेंस, इंडोलेंट। चारों का मतलब डॉल से है और डॉल का मतलब पेन से है। बताइएगा राइट। चले आगे, चलो आगे बढ़ती हूँ, नेक्स्ट पे आती हूँ। नेक्स्ट हमारा रूट वर्ड है कल्प। कल्प का मतलब होता है ब्लेम। ब्लेम, जैसे अभी हमने एक जादू देखा था, ऐसे ही अगला जादू देखेंगे। देखिए ब्लेम का मतलब क्या हुआ, दोष। क्या होता है ब्लेम करना, किसी को दोष देना, इल्जाम लगाना किसी पर। तो हमें रूट याद रखना है क्या, कल्पना, कल्प। कल्प क्या होता है, दोष होता है। अब मुझे एक चीज बताइए कमेंट बॉक्स में लिख के, चार्ट रेट कम नहीं होना चाहिए, चार्ट रेट कम नहीं होना चाहिए। मुझे बताइएगा इन चारों वर्ड्स के अंदर आप मुझे कॉमन पॉइंट बताइए, वो कॉमन पॉइंट क्या है, कौन सा वर्ड है जो आपको दिखाई आ रहा है सिमिलर।
लाइव स्पेशल Batch कब तक आएगा? आ गया है बच्चे 27 दिसंबर। मैं एक बार बता ही देती हूँ, बहुत सारे बच्चे बीच में। देखिए नया जो लाइव Batch है vocabulary कॉम्प्रिहेंशन का, वो Batch आपका आ गया है 27 दिसंबर। इसके बाद भाई Batch फिर ऑब्वियसली लेट ही आएगा, अब रोज रोज तो नहीं आ सकता है। 27 दिसंबर। तो मैं पहले भी कहती हूँ जो भी बच्चे Batch लेने वाले हैं 10 दिन के अंदर ही ले लिया करें, तो उसके बाद फिर लाइव का फायदा नहीं, फिर आप रिकॉर्डेड ले लीजिए। रिकॉर्डेड लेना बहुत बेहतरीन चीज़ है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती रिकॉर्डेड लेने में भी, पर किसी को लाइव Batch लेना है तो फिर 27 से मतलब लेट ना किया करें, फिर ज्वाइन करना है तो फिर ज्वाइन किया करें, फिर बाकी फिर लिया ना करें। अगर 10 दिन आप लेट हो जाते हैं तो then take the option of recorded Batch, फिर आप क्योंकि इतना लेट हो जाएंगे कि आपके लिए वो रिकॉर्डेड ही बनता चलेगा, ठीक है। तो 27 दिसंबर से आपका Batch है। Ocean Gurukuls जो चैनल का नेम है वही हमारी एप्लीकेशन का नेम है, उसे डाउनलोड करिए, वहां पे आपको मिल जाएगा। पर ध्यान रहे 27 दिसंबर ही यूज करें, ठीक है। सॉरी, जो Batch आपको बहुत सारे मिलेंगे, पता लगे कुछ गलत चूज करके, 27 दिसंबर जिस पे लगा हो वही Batch लेना है, ठीक है। हाँ जी, बता दिया आपने। कल्प, कल्प कॉमन है, कल्प कॉमन है, यस कल्प कॉमन है, वेरी गुड। तो आप देखेंगे कि सबका मतलब ब्लेम से है, हमें एक इनका पॉइंट मिल गया, एक कॉमन पॉइंट मिल गया। इस कॉमन पॉइंट को हम कह रहे हैं यहां पर ब्लेम। एक्सकल्पेट वर्ड देखेंगे, इनकल्पेट, कल्पेबल एंड कल्प्रिट, चारों में बच्चे दोष आएगा। दो ही सेकंड का काम है, पूरी स्लाइड खत्म कर दूंगी, देखिएगा। एक्स मतलब एग्जिट, कल्प मतलब दोष, जिसे दोष से बाहर कर दें, जिसे दोषी करार ना दें, हम बोलेंगे उसे दोष मुक्त करना। बोलिएगा, याद हुआ? एक्स मतलब एग्जिट, ई एक्स आई एट, कल्प मतलब दोष, किसी को दोष से बाहर कर देना, एक्विट कर देना, एक्सो मतलब बाहर भेज देना, एक्सोनरेट कर देना, ठीक है। अगला वर्ड देखेंगे इनकल्पेट, ये अलग है, इसमें तो हमने दोष के बाहर, भाई जा तेरा कोई दोष नहीं है, इसमें हमने कर दिया इन, इनकल्प मतलब कि दोष है, किसी को दोषी ठहराना, किसी को दोषी ठहराना, एक्यूज कर देना या फिर किसी को ब्लेम कर देना, क्या कहलाता है? इनकल्पेट कहलाता है। वर्ड ध्यान देंगे, कल्पेबल, कल्प के एबल, दोष के एबल, तो दोष के एबल जो दोषी है उसे ही तो हम कल्पेबल कहते हैं, और दोषी की ही सेकंड आप इसका सिनोनिम याद करेंगे कल्प्रिट। बताइएगा मुझे, एक ही मिनट लगी कि पूरी स्लाइड खत्म हो गई और वर्ड क्या याद रखा, सिर्फ कल्प माने ब्लेम। बताइएगा ये क्या तरीका मुश्किल है? क्या vocabulary मुश्किल है? मुश्किल नहीं है, आपके तरीके गलत हैं, आप रट्टा मारने की कोशिश करते हैं, अगर रट्टा मारेंगे तो कितने दिन तक याद रहेगा? याद नहीं रह पाएगा। तो ध्यान देंगे, मैंने आपको दो रूट वर्ड बताए। फॉर एग्जाम्पल Culp means blame and first one was dole. Dole का मतलब पेन, राइट? सबको समझ में आ रही है बात यहां तक? Superb. I am new here. अब आपका मैसेज ऊपर चला गया, हम आपके फैन हो गए हैं। नहीं भाई, फैन माने पंखा, प्लीज मेरे पंखा बिल्कुल मत बनिए, सर्दी का मौसम चल रहा है और ठंडी हो रही है, फैन की जरूरत नहीं है, ठीक है। वैसे थैंक यू वेरी मच, ऐसे ही हम तो मजाक कर रहे हैं, बुरी आदत है मजाक करने की। चलिए दोनों क्लियर, तीसरे पे आऊं? चलो तीसरे पे आती हूँ, ध्यान से देखो। तीसरा वर्ड है हमारे पास B U R S, burse का मतलब होता है मनी। ध्यान रखिए तीसरा रूट वर्ड, अगले दो मिनट में ये स्लाइड भी खत्म हो सकती है, एकदम स्पीड से पढ़ाती हूँ, ऐसा ही है, पर स्पीड से बेशक पढ़ाती हूँ बट आपको पढ़ाती ऐसा हूँ कि हाँ एक बार में आपको याद ही क्या करना है यार, डोल मतलब पेन, कल्प मतलब ब्लेम, दो वर्ड याद कराए और उसके साथ मैंने तो आपको आठ वर्ड याद करा दिए, है ना। आठ तो आपको अभी दिख रहे हैं, हो सकता है जब आप पढ़ाई करें आपके सामने कोई और वर्ड भी आ सकता है जो डोल या फिर कल्प से बना हो। चलिए तीसरे वर्ड की मैं बात करती हूँ, बर्स। बर्स को बच्चे ध्यान रखिए, बर्स का मतलब होता है मनी। बर्स एक रूट वर्ड है, किसका रूट वर्ड है? मनी का रूट वर्ड है, ठीक है जी। अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है, अगर आपको लगता है रूट वर्ड से हम चीजें सीख सकते हैं तो मुझे लाइक करके जरूर बताइएगा, वीडियो के एंड में कमेंट से भी बता सकते हैं, पर लाइव लाइव वाले लाइक से बता सकते हैं और जो बाद में वीडियो देखते हैं वो कमेंट करके ही बताएं, ठीक है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो आप अगर एक पर्सन एक पर्सन को शेयर करें तो ये संख्या अभी डबल भी हो सकती है, पर आप चाहें तो, मैं तो नहीं कर सकती हूँ। देखिए वर्ड रिइम्बर्स, पर उसे ही शेयर करिए जो पढ़ाई कर रहा हो, जो कहता हो यार इंग्लिश प्रॉब्लम है, उसको चैलेंज दीजिए कि हाँ हमारी क्लास से पढ़ के देखो क्या इंग्लिश अभी भी प्रॉब्लम है, उसे चैलेंज आप दे सकते हैं। पूरा मैं करूंगी, चैलेंज आप दे के आ जाइएगा। वर्ड देखेंगे रियम्बर्स, मुझे बताइएगा रियम्बर्स, बर्सरी, वर्ड समझिएगा बर्सर या फिर डिसबर्स। कॉमन पॉइंट बताइए, लिखिए, write down in comment box, क्या कॉमन कॉमन पॉइंट है इन चारों के अंदर, कौन सा सिग्नल है जो इन चारों को एक ही परिवार से जोड़ता है, उस फैमिली का नाम है बर्स। एम आई राइट कि बर्स एक कॉमन वर्ड है? बर्स का मतलब क्या होता है? मनी होता है। बर्स का मतलब मनी होता है, राइट। देखिए अगर ये सारे वर्ड ऐसे हैं जो आपकी vocabulary बिल्ड करते हैं, आपकी इंग्लिश में आप चाहे तैयारी कर रहे हो या फिर आप बोलने की कोशिश करते हो या फिर आप लिखने की कोशिश करते हो, ये वो इंग्लिश के वर्ड्स हैं। एक्चुअली हमारे एग्जाम में भी जनरल इंग्लिश आती है, कोई हाई फाई टेक्निकल इंग्लिश नहीं आ रही है। तो जनरल इंग्लिश अगर आपको इंग्लिश आ जाए तो फिर आप एग्जाम भी क्रैक कर सकते हैं और डेली लाइफ भी।
है ना। देखिएगा reimburse, bursar, disburse and bursary, चारों की मीनिंग याद कराती हूँ। देखिए पहला वर्ड रीइम्बर्स, वर्ड ध्यान से देखिएगा, इम्बर्स का मतलब तो मनी है, री मतलब अगेन किसी को पैसे दे देना, रीपे वापस कर देना, पैसे आपने किसी से लिए थे। वैसे रीइम्बर्स का मतलब बेसिकली मैं बता देती हूँ, जैसे कि आपको, आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं और ऐसा बोला गया कि तुम्हारी ट्रैवलिंग का खर्चा ना कंपनी देगी। गौर से सुनिएगा मेरी बात को, रीइम्बर्स को आप यूज कैसे कर सकते हैं, मान लो बोलने में आपको यूज करना है तो how can you use this word in your daily life. Reimburse, समझिए रीइम्बर्स का मतलब क्या होता है। जैसे कि मान लो आप किसी कंपनी में वर्क करते हैं तो आपकी कंपनी ने बोला कि आपकी ट्रैवलिंग का खर्चा, आपके खाने का खर्चा हम देंगे, पर पहले दिन नहीं दे रहे, वो कब दे रहे हैं आप, पूरा मान लो कि आप ट्रैवल का कुछ काम करना पड़ गया आपको, आप वहां से टिकट वगैरह का बिल बना लीजिए, बना लीजिए एंड कंपनी को दे दीजिए, कंपनी आपको उसका रिइम्बर्स कर देगी, पैसे को री मतलब वापस दोबारा आपको दे देगी। तो रिइम्बर्स का मतलब होता है क्या, वापस कर देना, रीपे, आपको वापस मिल गए। मुझे बताइएगा बात समझ में आई, किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं रहा? रीइम्बर्स क्या होता है, जब पहले आप खर्चा कर दीजिए फिर कंपनी दे देगी, फिर ऑर्गेनाइजेशन दे देगा, कॉलेज दे देगा, तो this is known as like reimburse कर दिया मनी को। अगला वर्ड देखेंगे bursar. What's the meaning of bursar? Bursar किसे कहते हैं? बर्सर होते हैं आ, किसी कॉलेज या फिर स्कूल, किसी ऑर्गेनाइजेशन में जो पैसे वैसे को संभालते हैं, क्योंकि वर्ड ही किससे बना है, मनी से, जो मनी रिलेटेड वर्किंग करता है, जैसे कि हम बोलते हैं क्लर्क। क्लर्क भी क्या करता है, मनी फाइनेंशियल अफेयर्स को ही तो डील करता है, तो बर्सर आप बेसिकली क्लर्क को बोल सकते हैं, ठीक है। अगला वर्ड देखेंगे बर्सरी। बर्सरी का मतलब क्या हो गया? बर्सरी का मतलब होता है स्कॉलरशिप, छात्रवृत्ति। आपको मिली होगी कभी, मिली है? जिसको मिली है वो बता देना। छात्रवृत्ति मिलती है ना, जैसे कि आपने टेंथ में स्कॉलरशिप, अगर आपने टॉप वॉप किया हो स्टेट वाइज तो स्कॉलरशिप मिलता है, ट्वेल्थ में किया हो, या फिर अलग अलग टाइप की स्कॉलरशिप भी होती है सम, है ना, फाइनेंशियल बेसिस पे भी होती हैं, तो उन्हें कहते हैं बर्सरी। स्कॉलरशिप का दूसरा इंग्लिश, दूसरा वर्ड आपको मिल गया। स्कॉलरशिप तो आप बोलते ही हैं नॉर्मल, उसमें अगर आप बर्सरी बोल देंगे तो थोड़ा अच्छा भी लगेगा आपकी पर्सनालिटी के लिए भी और आपके एग्जाम के लिए भी। नहीं मिली? मुझे मिली है क्या? हाँ, जो क्वेश्चन मैं आपसे करूं आप मुझसे कर दिया गया, एकदम बराबरी का है ना, बराबरी का खेल रहे हैं हम। मैं आपसे पूछूंगी तुम्हें मिली है क्या? बिहार बोर्ड में मिली है? बिहार बोर्ड में मिलती है? टेंथ में मिली थी।
हाँ मुझे भी मिली है, मुझे टेंथ में मिली है, ट्वेल्थ में भी एंड ग्रेजुएशन में भी। हमारी तो आधी पढ़ाई तो स्कॉलरशिप नहीं करवाई है भाई, क्या करें। हम्म? चलो कोई नहीं, डिसबर्स, पर अब ऐसा नहीं है, अब ज़रूरत नहीं है मुझे। डिसबर्स क्या होता है? डिसबर्स का मतलब हो गया एक्सपेंड। बना कहाँ से है? बर्स से ही बना। और बर्स का मतलब क्या होता है? मनी होता है। अब हम बोलेंगे कि जैसे बैंक वगैरह है, किसी को लोन दे रहा है तो वो क्या कर रहा है? डिसबर्समेंट, मतलब कि पैसे को खर्च करना। बोले यार हम करेंगे स्पेंड तुम्हारे ऊपर, तुम पढ़ाई करो, we will disburse on you, मतलब कि we will expend on you, we will spend money for you. तो इसका मतलब होता है पैसे को खर्च करना। पैसे को खर्च करने की इंग्लिश में भी क्या कहलाता है? डिसबर्स कहलाता है। तो हम बोलेंगे व्यय करना या फिर स्पेंड करना। स्पेंड तो पैसा ही किया जाएगा ना, तो डिस्पर्स का मतलब हो गया पैसा खर्च करना। बर्सरी का मतलब हो गया स्कॉलरशिप। बर्सर कौन हो गए? जो फाइनेंशियल मैटर्स की देखरेख करते हैं। और रीइम्बर्स मतलब पैसे को वापस दे देना। मुझे आपने दो मिनट दिए, अब देखिएगा क्या ये स्लाइड आपको क्लियर है। तीन रूट वर्ड मैं आपको सिखा चुकी हूँ। तीनों रूट वर्ड के बारे में दोबारा मैं बताऊं तो डेमो का मतलब क्या था, सॉरी डोल का मतलब क्या था? डोल मीन्स पेन, याद आया? कल्प का मतलब क्या था? अरे बोलो, बोलोगे नहीं। कल्प का मतलब क्या था? कल्प का मतलब था दोष। And the third word is burse. Burse का मतलब क्या है? बर्स का मतलब मनी, कल्प का मतलब दोषी। देखिएगा तीनों स्लाइड्स को ध्यान से देख लीजिए। डोल का मतलब सैड, वर्ड याद, याद है, उदास है बंदा। नेक्स्ट वर्ड देखेंगे कल्प। कल्प का मतलब होता है दोष, ब्लेम। ये सारे वर्ड आपके दिमाग में छप जाने चाहिए। And the third word is burse. Burse से जितने भी वर्ड बनते हैं सबका रिलेशन किससे है? पैसे से है। किससे है? पैसे से है, राइट। आपका सेंटर जम्मू कश्मीर में भी है क्या? नहीं भाई, कोई जम्मू कश्मीर में नहीं है, सिर्फ इंदौर में है। इंदौर, भंवरकुआ एंड, uh, गुरुकुल जो हमारा राजेंद्र नगर। यूट्यूब पर डेली आप क्लास लेते हैं क्या? यूट्यूब पर हम डेली तो क्लास नहीं लेते, पर मंडे, वेडनेसडे एंड सैटरडे आपकी क्लास जरूर रहती है। अभी आपको मंडे को बात शुरू हो रहा है तो मंडे को क्लास रहेगी, ठीक है। Money, reimburse, yes, bursar, bursary, disburse, very good, thank you very much, इतना प्यार, थैंक यू। अगला वर्ड देखिएगा पेन। पेन का मतलब क्या होता है? ऑल होता है। कई बार आप न्यूज़पेपर में हेडिंग वगैरह में कहीं पढ़े होंगे इंग्लिश में पैन इंडिया। अरे छोड़ो, आपने पैन इंडिया भी नहीं सुना। आ, आपने पैंडेमिक सुना है? पैंडेमिक तो सुना है, है ना, पिछले दो साल से और सुन ही क्या रहे हैं मैम, पैंडेमिक ही सुन रहे हैं और जा नहीं रहा है जिंदगी से। अब फिर ओमिक्रॉन के रूप में कोरोना फिर से। तो आपने पैंडेमिक वर्ड को सबने सुना होगा। अगर आपने किसी ने नहीं सुना तो ऐसे वाला सिंबल भेज सकते हैं, अदरवाइज थम्स अप या लाइक बता सकते हो कि पैंडेमिक सुना है हमने। पैंडेमिक, हम कोरोना को दो साल से पैंडेमिक कह रहे हैं, कह तो रहे हैं, वर्ड को लिख भी रहे हैं, वर्ड को बोल भी रहे हैं, वर्ड बना कैसे है, उस बनने का फॉर्मेशन मैं अभी सिखाऊंगी आपको थोड़ी देर में। इससे पहले पैंडेमिक, पेन मतलब बीमारी कहाँ फैल गई लोगों के बीच, तो उसे पैंडेमिक कहा गया। मैं बोलूंगी पेन का मतलब ऑल, जैसे कि बीमारी सब जगह फैल जाती है तो पेन का मतलब हो जाता है ऑल। ये न्यूज़पेपर हेडलाइंस आपको दिखने को, देखने को मिली होंगी, ठीक है, मिला है, मिला है, ठीक है, सबका थम्स अप है। पर एक आध कौन सी दुनिया में रहता है तू टीम लोहान, ये सिर्फ द एक, एक पर्सन ऐसा भी है, बताओ उसको, उसने पैंडेमिक नहीं सुना। कौन सी दुनिया से हो तुम, एलियन हो, कहीं बाहर से आए हैं आप, क्या ऐसा है? पैंडेमिक नहीं सुना है तो बच्चे कोरोना को हमने कितनी बार ऐसा पैंडेमिक ही बोला। जब कोई बीमारी ज़्यादा क्षेत्र में ज़्यादा लोगों के बीच फैल जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम पैंडेमिक ही तो कहते हैं, है ना, सुना है, ओके। वर्ड समझिएगा, पेन से रिलेटेड मैं तीन वर्ड आपको बोलूं, पैनोरमा, पैनोस, पेंसोफी एंड पैनोसोफी एंड पैनेशिया, तीनों वर्ड में क्या बेस कॉमन है? मैं तीनों वर्ड की अगर बात करूं तो एक ही चीज कॉमन है, क्या? पेन। पेन का मतलब ऑल होता है। वर्ड सुनिएगा, पहला पैनेशिया। आप नॉर्मली भी आपकी डेली लाइफ में बोलते हैं कि यार ये काम कर ले, ये वाली बुक पढ़ ले, इस वाले टीचर से पढ़ ले, ये तो तेरे लिए पैनेशिया है। सुने हो, पैनेशिया का मतलब होता है रामबाण। रामबाण समस्याओं का हल, राम का बाण, रेमेडी फॉर ऑल प्रॉब्लम्स। जितनी भी समस्या चल रही है सारी ठीक हो जाएंगी तेरी। ये ले पैनेशिया। बना कहाँ से है? पेन का मतलब ऑल, एक् का मतलब पेन। हर दर्द का जो इलाज है, हर दर्द की जो दवा है वो माँ है, और उस वर्ड का नाम पैनेशिया है। पैनेशिया का मतलब क्या होता है? रामबाण होता है, है ना। माँ है, माँ से ऊपर तो क्या होगा, माँ ही एक रामबाण है। कितना ही आप परेशान हैं, कितना ही दर्द में हैं, कितना ही समस्या में हैं, माँ से, माँ के पास चले जाइए, सब ठीक हो जाएगा, है ना। मैं तो ऐसे ही करती हूँ, बट बहुत दुख है मुझे अपनी लाइफ में एक ही बात का, अगर वो अभी देख रही हूँ, वैसे नहीं देख रही होंगी, अभी तो सो गई होंगी।
गांव में सो जाते हैं रात को और गांव में रहते हैं वो। मैं उन्हें टाइम नहीं दे पाई, पहले मेरी पढ़ाई के चक्कर में टाइम नहीं दे पाई, अब काम के चक्कर में टाइम नहीं दे पाई, तो और जो दे रही हूँ उन्हें उससे ज़्यादा कुछ मतलब नहीं है ऐसा, उससे ज़्यादा उनकी कोई इच्छा ही नहीं है, वो भी मेरे लिए है सब कुछ। तो खैर छोड़। पेनोरमा वर्ड देखते हैं। पेनोरमा, पेनोरमा कैसे बना? पेन का मतलब ऑल होता है, और ये जो पेनोरमा आपको ऑप्शन उसमें सुना होगा, मोबाइल में देखा होगा आपने पेनोरमा नाम का ऑप्शन, और कुछ मोबाइल्स में आता है पेनोरमा पे हम क्लिक करते हैं और वाइड सा व्यू हमें नजर आने लग जाता है कि जैसे मान लो कैमरा था, हम कुछ देख रहे थे, जैसे ही हमने पेनोरमा के ऑप्शन पर क्लिक किया तो एक वाइड सा व्यू आ जाता है। कुछ कैमरों में आपके पास भी हो सकता है वो ऑप्शन हो, चेक कर लीजिएगा। पेनोरमा का मतलब होता है a view in all direction. All मतलब पेन, पेन से बना है तो ऑल तो होगा, और पेनोरमा का मतलब होगा वाइड व्यू, आप दिखना ऑल डायरेक्शन में दिख रहा है आपको, वो पेनोरमा कहलाता है। लास्ट वर्ड देखेंगे पेनोसफी। वर्ड ध्यान से देखिएगा, पेन का मतलब ऑल, सोफी कहलाता है विजडम, और जिसे हर चीज का नॉलेज है, हर चीज की नॉलेज को कहलाते हैं पेनोसफी। वर्ड को देखिएगा, आपको यूनिवर्सल विजडम होना, हर चीज का जानकारी। कुछ लोग ऐसे होते हैं उनको अपने सब्जेक्ट की तो नॉलेज है ही है, इसके अलावा दीन दुनिया हर हर चीज़ का ज्ञान लेने का बहुत उनको इंटरेस्ट रहता है, हर चीज़ में इंटरेस्ट रहता है, बुक्स बेसिकली पढ़ते रहते हैं। तो ऐसे लोगों को हम पैनोसोफी की कैटेगरी में डाल सकते हैं कि उन्हें हर चीज़ की नॉलेज है। क्या है? पैनोसोफी है। Keep your mother with you. Mummy दूर क्यों हैं? आ, बच्चे वो इंदौर नहीं रहती हैं, उनको वहीं ठीक लगता है क्योंकि वो वहीं आ, समझ रहे हो ना कि इतना एज तक गांव में ही रही हैं तो उनको ज़्यादा मन नहीं करता। एक आध बार आती हैं तो, बट ज़्यादा मैं अपने काम में बिज़ी रहती हूँ तो ज़्यादा मन ही नहीं लगता उनका, तो फिर ठीक है वो वहीं। उनका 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 कोई कसूर नहीं है। आप समझते हैं ना कि हमारा लाइफस्टाइल बहुत अलग है, उनका लाइफस्टाइल अब जो रहा है उनको वही माहौल, वही चीज़ें, सादगी, वो सब चीज़ें। हम लोग क्रिसमस है चलो बाहर, उनको वो चीज़ नहीं, वो जनरेशन गैप कह लीजिए या फिर बचपन से जो चीज़ें अपन समझते हैं देखते हैं उनके आदी हो जाते हैं, इसलिए मम्मी को साथ में नहीं रखा। हम्म शादी नहीं हुआ आपका? वाह।
और कोई क्वेश्चन? मोहन शा, शादाब मैम मेरा नाम ले दिया करो, ठीक है लिख देती हूँ यहाँ पर, यहाँ पे लिख देती हूँ। क्या नाम था? M O H D S A H B, ये ले, खुश हो जा। देख तूने कहा सिर्फ मेरा नाम ले दीजिए, मैंने बोर्ड पे लिख दिया। अब बता, क्रिसमस हो गई तेरी, <laughs> मैरी क्रिसमस। चले देखें आगे। हाँ जी, अब दोबारा बता देती हूँ, आप बहुत दिनों से आप live batch, live batch, live batch मेरा आ गया है 27 दिसंबर। 27 दिसंबर से आपको नया बैच लाइव Ocean Gurukuls की एप्लीकेशन पर आपको मिल जाएगा। जो बच्चे किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्पोकन की करें तो स्पोकन का अलग बैच मिलेगा। स्पोकन का बैच मैं फोर्थ ऑफ जनवरी मेरे बर्थडे पे लॉन्च करूंगी नेक्स्ट, अभी उसमें 3 महीने लगते हैं इसलिए अभी नहीं कर पाएंगे, है ना। तो फोर्थ जनवरी मेरे बर्थडे पे ही लॉन्च करूंगी। अभी आपको vocabulary का बैच जरूर मिल जाएगा। vocabulary का बैच आपका 27 दिसंबर मीन्स परसों से शुरू है, मंडे से शुरू है, ठीक है। वर्ड समझते हैं, नेक्स्ट वर्ड पे आते हैं सोमना, जो कि आपको बहुत सारे लोगों को अभी आ भी रही होगी। सोमना का मतलब होता है sleep. I can say that सोमना मतलब नींद। आप डेली पढ़ाया करें, मैं डेली पढ़ाती हूँ पर एप्लीकेशन पे आप भी समझिए ना बच्चे, बहुत सारे आ, वो भी क्लासेस हैं, वो सब भी तो लेनी है ना मुझे। यूट्यूब पे डेली कैसे पढ़ा सकती हूँ? यूट्यूब पे आप मुझे मंडे, वेडनेसडे एंड सैटरडे आप मुझे पाएंगे, आप मुझे हमेशा पाएंगे रात को 9 बजे, मंडे, वेडनेसडे एंड सैटरडे। अगर आप शिद्दत से 3 दिन भी पढ़ लें यार, बहुत है, है ना। अगर आपको ये पीडीएफ्स वगैरह या फिर मुझे पर्सनल मेरा चैनल है at the rate Suman English, आप टेलीग्राम पे मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर नोटिफिकेशन भी आ जाते हैं, यूट्यूब पे नहीं आते। यूट्यूब पे आजकल या फिर एक प्रॉब्लम रहती होगी, आप लोग सब्सक्राइब करते होंगे, सब्सक्राइब के बाद बेल आइकन नहीं प्रेस करते होंगे, फिर भी ये इशू तो रहता है, नोटिफिकेशन नहीं आता, तो उसके लिए आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लें। या फिर नहीं करना ये ज्वाइन तो एक और अच्छी चीज़ है कि मंडे को रात 9 बजे, वेडनेसडे को रात 9 बजे और सैटरडे को रात 9 बजे। आज सैटरडे ही तो है, आज सब छुट्टी थी, कोचिंग की छुट्टी थी, क्रिसमस की। सीरियसली सिर्फ मैं आपकी क्लास लेने अभी आई हूँ, इसका मतलब मैं अपने वादे से, मेरा भी ले दो नाम, ठीक है जागृति शुक्ला, आपका भी यहाँ लिखें क्या? हाँ जी जागृति, आपका भी लिखें क्या यहाँ पर? अरे आप लोग कितने स्वीट हैं, बहुत प्यारे हैं।
I am privileged to have students like you. बहुत स्वीट हैं, बहुत प्यारे हैं। अदरवाइज मैं अपने आप को बोलूँ कि मैं किसी को ऐसा बोलूँ कि मेरा नाम बोल दीजिए, मतलब आप कितने सॉफ्ट हार्टेड हैं, बहुत सॉफ्ट हार्ट हैं। हाँ जी, इंसोम्निया, सोमना का मतलब नींद से रिलेटेड है, स्लीप से रिलेटेड है। वर्ड समझिएगा इंसोम्निया। देखिए क्या हो गया इंसोम्निया। सोमनिया का मतलब नींद, इन का मतलब नोट, जिसे नींद नहीं आती रातों को, जिसे रात को नींद नहीं आती, भूख नहीं लगती, प्यास नहीं लगती, डेफिनेटली ही और she is in love, तो इंसोम्निया उसको हो गया। इंसोम्निया का मतलब होता है नींद ना आना। सोमनिया का मतलब नींद, इनका मतलब नोट, जिसे नींद नहीं आती। वर्ड्स देखिएगा, सोमनी, लोकी, आईएसटी। आईएसटी लगाने से बन जाते हैं पर्सन। जैसे मैं बोलती हूँ ना साइंटिस्ट, टाइपिस्ट, ये सब क्या है? आप भी कोई वर्ड मुझे बता सकते हैं कमेंट बॉक्स के अंदर, बताइएगा कोई ऐसा वर्ड जिसके अंदर आईएसटी आता हो और मेरी बात को प्रूफ दे दीजिएगा। क्या आईएसटी लगाने से हम बात करते हैं किसी एक्सपर्ट की, क्या मैं सही कह रही हूँ, क्या ये पर्सन ही होता है? एक बार मुझे बताइएगा। Yes ma'am, is it right? जी छोटू कुमार जी आप बताइएगा, आईएसटी से कोई वर्ड बताओ मुझे जिसके एंड में आईएसटी लगता हो। अननोन गर्ल, आपका नाम ही नहीं है तो लिखें कैसे? हाँ ठीक है, बताओ। एक दिन ना एक सेशन रखूंगी बर्थडे पे ना, अपन लाइव आएंगे, पढ़ाई की बात नहीं करेंगे, बस यही सब करेंगे, ठीक है। तुम जिसका नाम बोलोगे वो करूंगी, जो, अ, जो भी क्वेश्चन करोगे वहां पे, ठीक है। चार जनवरी, चार जनवरी को मिलूंगी तुमसे, अभी नहीं। कार्डियोलॉजिस्ट, वेरी गुड। ऑप्टिमिस्ट, डेक्स्ट्री, डेक्स्ट्रियस्ट, हाँ वेरी गुड, ये भी ठीक है। साइंटिस्ट, टाइपिस्ट, यस, गायनेकोलॉजिस्ट, या राइट, डर्मेटोलॉजिस्ट, बहुत बढ़िया। इसका मतलब गौर करिएगा, जो बच्चे नहीं लिख रहे वो सिर्फ सुन रहे हैं मेरी बात, गौर करिएगा जितने भी वर्ड आईएसटी से हैं उन सब का रिलेशन किससे है? पर्सन से है। किससे है बच्चे? पर्सन से है। तो मैंने बोला सोमनीलॉकिस्ट, तो ये एक पर्सन है जो नींद में, लॉकी मतलब बोलना, जो बोलता है, जो नींद में बोलता है उस पर्सन को सोमनीलॉकिस्ट कहते हैं। अगला वर्ड है सोमनोलेंट। सोमनोलेंट हो गया नींद इंड्यूसिंग, जिस, जिससे नींद आती हो। वैसे मैं इन सबको सोमनाम्बुलिस्ट, आ, इसमें पढ़ा देती हूँ, देखिएगा। पहला वर्ड इंसोम्निया, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। इंसोम्निया का मतलब क्या होता है? इंसोम्निया का मतलब होता है बच्चे नींद ना आना। सोमनी मतलब नींद, इन मतलब नोट, जिसे नींद आने में डिफिकल्टी होती हो, डॉक्टर के पास जाना पड़ता हो। सोमनी लॉकिस्ट एक ऐसा पर्सन जो नींद में बोलता हो, जो नींद में बोलता हो, आपके आसपास कोई हो बड़बड़ाता हो, बहुत सारे लोग हैं ऐसे, उनको एक नाम रख दो उनका सोमनी लॉकिस्ट, इससे वर्ड भी याद होगा, इंग्लिश भी आएगी। वर्ड देखेंगे सोमनोलेंट। सोमनोलेंट होता है ऊँगना, जैसे नींद सी आ रही हो, जैसे नींद सी आ रही होती ना, दोपहर में खाना खाने के बाद आप सोमनोलेंट फील करते हैं, है ना। अभी भी बहुत सारे लोग कर रहे होंगे, पढ़ाई में ज़्यादा मन नहीं भी लग रहा हो किसी किसी का। कोई ऐसा है, कोई ऐसा है जिसका पढ़ाई में मन ना लग रहा हो? Many many returns of the day in advance. No no. पिछले सात महीने में जितने बच्चों को यूट्यूब पे पढ़ा रही हूँ उनसे गुरु दक्षिणा बर्थडे वाले दिन ही आकर मुझे विश करें। तो अभी अगर आप डेली उसमें नहीं वो करते तो चार जनवरी को आपको वहीं नहीं, अभी दूंगी नहीं मैं, बोलते रहो हैप्पी बर्थडे, नो मेरे को सुनाई नहीं आ रहा, दिखाई भी नहीं आ रहा, ठीक है। हाँ जी, उस दिन ही है वो तो। अब आपको सिखाती हूँ, पढ़ाती हूँ, गुरु दक्षिणा बनती है, मैं उसी दिन लूंगी। सोमनाम्बुलिस्ट, सोमनी का मतलब नींद, एम्बुल का मतलब चलना, one who walks in sleep, जो नींद में चलते हैं, जो नींद में चलते हैं उन्हें कहते हैं सोमनाम्बुलिस्ट। क्या? एम्बुल का मतलब चलना। आपने एक वर्ड सुना ना, एम्बुलेंस। एम्बुलेंस क्या करती है? मूवमेंट ही तो करती है पेशेंट्स का, hospital to home, home to hospital, that's why उसे एम्बुलेंस कहा जाता है। मैं बोलती हूँ एम्बुलेटरी, एम्बुलेटरी जो आपकी चलने की जो जगह होती है जिसमें से आप क्रॉस करते हैं, चलते हैं, उसे हम एम्बुलेटरी गैलरी जो होता है आपके, उसे बोलते हैं। पैरा एम्बुलेटर सुना होगा आपने। तो ये सब वर्ड किससे रिलेटेड है? चलने से रिलेटेड है, मूवमेंट, मूवमेंट से रिलेटेड है। मुझे बताइएगा सारे वर्ड याद हो गया जी संदीप? अगला वर्ड देखें, नेक्स्ट हमारा रूट वर्ड है लेबर। लाइबर का मतलब होता है फ्री। आपने वर्ड सुना होगा लिबर्टी, लिबर्टी का मतलब फ्रीडम, याद करने की जरूरत नहीं है, लाइबर वर्ड वहीं से बना। पहला वर्ड देखिएगा लिबर्टी, सेकंड वर्ड है लिबर्टाइन एंड तीसरा वर्ड है लिबरल। तीनों वर्ड को ध्यान से देखिए, अलग नहीं है, तीनों का एक कॉमन पॉइंट है। वो जो कॉमन रूट निकल रहा है उससे हम एल आई बी से रिलेट करेंगे। एल आई बी का मतलब क्या हो गया? फ्री हो गया। पीडीएफ कहाँ? पीडीएफ बच्चे ये जो टेलीग्राम ग्रुप है ना मेरा, देखिए हर एक उसमें स्लाइड में लगा हुआ है सुमन इंग्लिश, दिखाई आ रहा है आपको। जो मेरा नाम है सुमन सूर्यवंशी से नहीं मिलेगा, सुमन सूर्यवंशी से सिर्फ आपको इंस्टाग्राम चैनल में, इंस्टाग्राम मिलेगा, और टेलीग्राम चैनल आपको Suman English, only Suman English, ठीक है, वहां से आप पीडीएफ को ले लीजिएगा। ओके, मैं और भी डाल दूंगी अगर आपको पूरा रूट वर्ड्स वगैरह पढ़ना है। आ, ठीक है ठीक है, उस पर डाल देंगे पिछला। हाँ, टेलीग्राम पे जुड़े हैं तो कुछ <laughs> चार जनवरी को डिस्काउंट मिलेगा क्या Batch पे? अच्छा, मतलब डिस्काउंट मिलेगा तो आओगे, वरना नहीं।
मैं तुम्हें इनविटेशन दे रही हूँ, वैसे भी दे रही हूँ, अगर कोई आसपास यहाँ से है इंदौर से, तो आप 4 जनवरी को एक ही दिन होता है जो मैं आ, बहुत ज़्यादा अच्छे से सेलिब्रेट करती हूँ, तो अगर आप आसपास यहाँ अगर आ सकते हैं तो आप सबका स्वागत है। Ocean gurukul में सेलिब्रेशन रहेगा, तो अगर आसपास हैं तो प्लीज़ आप आ सकते हैं, हर कोई आ सकता है, ठीक है जी। वर्ड देखिएगा लिबर्टी। लिबर्टी एक नाउन है जिसका मतलब फ्रीडम होता है, आप फ्रीडम को लिबर्टी कहते हैं। लिबर्टाइन भी एक नाउन है, इसका रिलेशन भी इंडिपेंडेंट से है, फ्री से, कुछ भी नहीं बदला, हमें कुछ याद भी नहीं रखना, इसका मतलब भी फ्री है, इसका मतलब भी फ्री है, इसका मतलब भी फ्री है। वैसे तो आप किसी पर्सन को कहते हैं बड़ा ही लिबरल पर्सन है, तो इसका मतलब पर्सन से पहले लगाया है, डेट फॉर्मेशन इज एडजेक्टिव, तो लिबरल का मतलब होता है बहुत ही काइंड, बहुत ही जेनरस, बहुत ही उदार, जो दूसरों की हेल्प करता है, ज़्यादा किसी पे पाबंदियां नहीं लगाता, उसे फ्री रखता है। एक ऐसा पर्सन जो खुद भी फ्री है, दूसरे को भी फ्रीडम में बिलीव करता है, उस पर्सन को कहा जाता है लिबरल। हम कह सकते हैं कैसा हृदय उसका, उदार हृदय है, ठीक है। तो उदार हृदय के लिए हम कौन सा वर्ड यूज करेंगे, लिबरल यूज करेंगे। तो आपको वर्ड याद हो गया होगा। नेक्स्ट सुपर फिफ्टी बैच, अभी पता नहीं सुपर फिफ्टी चल रहा है ना बेटे, पाँच जनवरी को है तो, पर उसके तो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुके हैं। फिर भी आप संस्था का जो नंबर है उस पर आप एक बार फ़ोन कर लीजिएगा, कुछ हो पाए तो, अगर कुछ ना हो पाए तो बोल दीजिएगा, मैम से बात करा दो, बात तो नहीं कराएंगे वो, पर आप मैम बोल दीजिएगा, Suman mam, तो हो सकता है अगर कोई सीट बची हुई होगी तो दे देंगे आपको, है ना, ठीक है। आ, नंबर नोट कर लीजिएगा। वर्ड देखते हैं, अगला रूट वर्ड की बात आते हैं, C L A R, clear. Clear का मतलब होता है क्लियर, टिपिकल नहीं है, याद करने में भी कोई मुश्किल नहीं है। C L A R, C L A R का मतलब होता है क्या, क्लियर। क्या होता है बच्चे, क्लियर। वर्ड देखिएगा, क्लैरिटी, वर्ड पहला समझिए क्लैरिटी, दूसरा वर्ड है क्लैरिफाई, तीसरा वर्ड है क्लैरिफिकेशन। वर्ड जरूर अलग-अलग हैं, दिखने में अलग-अलग जरूर हैं, पर इनके अगर मैं बेस की बात करूं कि ये तीनों वर्ड बने कहां से हैं, अगर इनकी जड़ पे जाऊं, इनकी खुदाई करूं, खुदाई कर करके नीचे जो मुझे जड़ मिलेगी वो मिलेगी क्लैर नाम की, और उस क्लैर नाम का मतलब होता है क्लियर। वर्ड देखिएगा, पहला वर्ड क्लैरिटी। जब आप कहते हैं कि बड़ी मुझे क्लैरिटी दो इस बात पर, तो आप बोलेंगे स्पष्ट, क्लियरनेस। आप बोलते हैं ना क्लैरिटी चाहिए मुझे इस मुद्दे पर, मतलब कि क्लियर करो यार बात क्या है, तो कहते हैं क्लैरिटी। वर्ड देखेंगे क्लैरिफाई करना, क्लैरिफाई भी वही है सेम, बस एडजेक्टिव का काम करता है, किसी चीज को फिल्टर कर देना या फिर स्वच्छ कर देना, या फिर हम बोलते हैं स्पष्ट कर देना, ठीक है। वर्ड देखेंगे, क्लैरिफिकेशन भी एक नाउन है, क्लैरिफाई से ही आप बोलेंगे क्लैरिफाई करना, क्लैरिफिकेशन देना किसी बात को, किसी स्टेटमेंट को। मान लो आप लेट आए, मान लो आप छुट्टी पे थे, आपकी गवर्नमेंट जॉब जल्दी ही लग जाएगी अगले साल में, तो आप 10-15 दिन की छुट्टी पे चले गए, एक महीना की छुट्टी पे चले गए, तो बच्चे क्या होता है कि ऑफिस में जिस भी डिपार्टमेंट में आप हैं तो ऑफिसर आपको यही कहेगा कि आप निकाल नहीं सकता जॉब से, गवर्नमेंट जॉब है, तो आपको क्लैरिफिकेशन आपसे मांगा जाएगा कि आप बिना बताए 2 महीने से 3 महीने से गायब हैं। गवर्नमेंट जॉब की एक अच्छी बात है, जितनी मुश्किल से लगती है उतनी मुश्किल से छूटती है, छूटती भी नहीं है जब तक आप फोर्सफुली उसे छोड़ना ना चाहें। तो वहां पर आपसे क्लैरिफिकेशन जरूर मांगे जाते हैं, स्पष्टीकरण सुनने में आया होगा, स्पष्टीकरण देना, अपनी स्टेटमेंट, अपनी बात का क्लैरिफिकेशन देना, बात को क्लियर करना, ठीक है। क्लैरिफाई, क्लैरिटी, क्लैरिफिकेशन, ये सारे वर्ड किससे रिलेटेड हैं? क्लियर से रिलेटेड हैं। अब तक जितने वो रूट वर्ड आपको पढ़ा के आई हूं, मुझे एक बार बता दीजिए, सब रिमेंबर हैं, दिमाग में है, सेट है, टिपिकल तो नहीं लग रहा क्या? राजी मैम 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 मैम, क्या मैम, बकरी मत बन जाइए तुम, मैम मैं करता करता। बोल क्या बात है बता। फिलैंथ्रोपिस्ट कह सकता है, हाँ बिल्कुल भी कह सकते हैं। अच्छा जी आपका भी बर्थडे है, ओके मिल लेंगे तो फिर आपको भी कहेंगे हम। बहुत एटीट्यूड है आप में, अरे पागल है, कैसी बात कर रहा है, अरे बोलो भैया इसको, आप ही दे दो इसका आंसर, मेरे में एटीट्यूड, अरे यार कैसी बात कर रहा। डैम का मतलब होता है पीपल। नेक्स्ट रूट वर्ड देखिएगा, नेक्स्ट रूट वर्ड है डैम। बहुत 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 इंपॉर्टेंट, जितने भी स्टार लगा दूं उतने कम। डैम का मतलब होता है पीपल। वर्ड देखिएगा, इन सारे वर्ड की एक ओरिजिन है, इस ओरिजिन का मतलब है आ, मतलब कि ये वर्ड बने कहाँ से हैं, ठीक है। जैसे वर्ड देखिए democracy, demagogue, demophile, epidemic, pandemic, pandemonium, endemic, democide, इन सब वर्ड के अंदर एक चीज कॉमन है, डेम। देखिएगा डेम नजर आ रही है, अरे बोलो ये हाँ या ना तो बोलो, नजर आ रहा है? DEM, आंखें ठीक हो तो सबको नजर आ रहा होगा वैसे तो। देखिएगा कुछ कॉमन है, उस कॉमन को मैंने अंडरलाइन भी कर दिया है, उस कॉमन का नाम है DEM। सिर्फ एक वर्ड याद करना है, पीपल।
आप कोचिंग के अलावा क्या करते हो? शादी हुई है या नहीं? ओके। कितने पैसे कमा लेते हो? घर में कौन कौन है? लव मैरिज करोगे या हेट मैरिज? भाई हेट मैरिज कौन करता है ये? और कोई कहाँ से हैं? ओके, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं आपके। मैं एक काम करती हूँ, आप लोग, आप लोगों ने मुझे मजबूर करके, आपको पता है एक मतलब दिल की बात, आप लोगों ने मुझे कह कह के कह कह के इंस्टाग्राम बनवाया है ना। अब मैंने इंस्टाग्राम तो बना लिया, मैं कोशिश भी करती हूँ, अब उस पर आप देखोगे तो आ, उस पर थोड़ा एक्टिव भी रहती हूँ, पर आप आ, सोचेंगे कि मेरा इंस्टाग्राम, मैं कभी सोशल मीडिया से मतलब बहुत दूर, कभी था ही नहीं मेरा यूट्यूब, इंस्टा, टेलीग्राम, कहीं पर भी आप मुझे आ, पिछले साल जब मैंने चैनल शुरू किया अप्रैल मई, मई जून जून के आसपास, तो इस सफ़र से पहले कुछ भी नहीं, नथिंग, सोशल मीडिया से बहुत दूर। उसके बाद दो चार महीने बाद आप लोगों ने मुझे फोर्स कर करके इंस्टाग्राम, आप आप जिस प्रकार के क्वेश्चन करते हैं उससे आप मुझे मोटिवेट कर रहे हैं कि मैं एक व्लॉगिंग चैनल भी खोल लूँ, है ना, वो ठीक रहेगा। यही काम करेंगे। चार जनवरी को अनाउंसमेंट करूंगी नए चैनल की, जिस पे आपको इन क्वेश्चन के आंसर दिया करूंगी। बहुत इंटरेस्ट है मेरी पर्सनल लाइफ में, ठीक है, पर्सनल लाइफ ठीक है, वही ठीक रहेगा। फिर मैं भी व्लॉग्स का चैनल बना लेती हूँ। <laughs> सब पागल हो गए हैं ना। <laughs> चलो नहीं नहीं बच्चे ठीक है, थोड़ा माहौल लाइट रहे पढ़ते हुए तो ठीक रहता है वो एकदम, वरना तो इतनी लंबी क्लास फिर बोरिंग लगने लग जाती है। कोई दिक्कत नहीं है, सब अपने तरीके से आ, सब इंपॉर्टेंट है। चलिए डेमो, सबके अंदर डेमो है तो वर्ड को अब मैं जल्दी जल्दी बता देती हूँ, है ना। आप ध्यान से, अभी बातें बहुत कर ली तो पांच मिनट बहुत ध्यान से मेरी बात सुनिएगा, बहुत शिद्दत से, और सारे के सारे वर्ड दिमाग में सेट हो जाएंगे। देखिएगा, डेमोक्रेसी, हमारे देश में कौन सी गवर्नमेंट है? लोकतंत्र। हम यही कहते हैं ना, लोगों का शासन, उसे ही तो डेमोक्रेसी कहा। क्रेसी का मतलब होता है रूल, है ना, तो रूल बोले government of people is known as democracy. अगला वर्ड देखेंगे डेमागोगू। डेमागोगू का मतलब होता है एक ऐसा लीडर जो लोगों का लीडर है ना, लीडर तो लोगों का ही होगा, लेकिन वो बहुत फायदा उठाता है लोगों के इमोशनल फीलिंग को आ, मुद्दा बनाकर लीडर बन गया है, उस पर्सन को कहा जाता है डेमागोगू। ठीक है, अभी मैं डिटेल में भी इसको आपको एक्सप्लेनेशन दूंगी, अभी बस सुनते रहिए। डेम का मतलब होता है people, P H I L E, phile का मतलब होता है लव, जो लोगों से प्यार करता हो। ठीक है, वर्ड देखिएगा डेमोग्राफी, ग्राफी का मतलब होता है राइटिंग, स्टडी। किसके बारे में स्टडी है बच्चे बोलो?
अरे किसके बारे में स्टडी है? डेम के बारे में है। डेम का मतलब क्या होता है? पीपल होता है। तो लोगों के बारे में स्टडी, इसको आप हिंदी में कहते हैं जनगणना। अरे कहते हो नहीं, जनगणना की इंग्लिश याद करिए, जनगणना की इंग्लिश होती है डेमोग्राफी। अगला वर्ड ध्यान से देखिएगा, डेम का मतलब पीपल, फोबिया सुने हो ना, फोबिया है मुझे तो, आपको जैसे नहाने से फोबिया है, है ना, पढ़ाई से फोबिया हो सकता है, इंग्लिश से सबसे ज्यादा फोबिया है। पर आप रेगुलरली मेरे चैनल को फॉलो करिए, आप मेरी वीडियोस को फॉलो करिए और तीन महीने के बाद फिर मत करिए कुछ भी, फिर अपना और पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, सिर्फ तीन चार महीने, इससे ज़्यादा नहीं। उसके बाद फिर मुझे बताइएगा इंग्लिश में फोबिया है या नहीं। डेमोफोबिया, किससे फोबिया? लोगों से फोबिया, फोबिया। डेमोसाइड, साइड का मतलब होता है किलिंग, जैसे कि वर्ड आप सुनते हैं सुसाइड। सुसाइड क्या होता है बच्चे? साइड का मतलब किलिंग, सु मतलब सेल्फ, सेल्फ किलिंग, आत्महत्या सुसाइड होता है। तो ये लोगों का किलिंग, लोगों की हत्या कर देना क्या कहलाता है? डेमोसाइड कहलाता है। वर्ड ध्यान से देखिएगा, एंडेमिक, एपिडेमिक, पेंडेमिक। अभी वर्ड सिखाया था ना आपको एक, पेंडेमिक मैंने, लोगों के बीच में बीमारी फैल जाए, लोगों के बीच में बीमारी फैल जाए, लोगों के बीच में बीमारी फैल जाए, इसे एंडेमिक, एपिडेमिक एंड पेंडेमिक कहते हैं। पर अंतर है, उस अंतर को मैं अभी एक्सप्लेन करूंगी। है यही कि बीमारी फैल गई है कहां? लोगों के बीच, क्योंकि एंडेमिक में भी डेमी है, एपिडेमिक में भी डेमी है और पेंडेमिक में भी डेमी है। ठीक है, वर्ड देखें, वर्ड समझते हैं। पैंडेमोनियम, पैन मतलब ऑल, अभी समझाया था ना पैन का मतलब ऑल, ऑल मतलब पीपल, सब जगह लोग ही लोग इकट्ठे हो गए हैं, तो एक तरीके का क्या फैल गया है? शोर, नॉइस, कैओस, बहुत ज्यादा डिसऑर्डर फैल जाना, कुछ भी सुनाई ना आना। तो एक बार मुझे बताइएगा, कुछ कुछ रूपरेखा तो क्रिएट हो गई होगी। अभी मैं इसका एक्सप्लेनेशन भी आपको दे देती हूँ, ध्यान से देखिएगा। पहला वर्ड डेमोक्रेसी, रिवीजन के हिसाब से देख लीजिए, जिसको एक बार में समझ में आ गया हो तो दूसरी बार में पक्का हो जाएगा। डेमोक्रेसी का मतलब होता है government elected by the people, हम कह सकते हैं। अगला वर्ड देखिए, डेमोग्राफी। डेमोग्राफी जनगणना, सेंसस जिसको आप बोलते हैं, जैसे कि बर्थ रेट है आपका, आ, जैसे हम लिटरेसी रेट वगैरह भी काउंट करते हैं, ये सब हमारा किस में आता है? जनगणना में आता है, उसका इंग्लिश डेमोग्राफी होता है। अगला वर्ड देखेंगे, डेम का मतलब पीपल, गोगू एक पर्सन है, एगोग का मतलब होता है leader, a leader who win support by exciting the emotions of ordinary people. यही मैंने आपको बताया था, सामान्य लोगों की इमोशन से खेलकर उनका फायदा उठाकर जो नेता बन जाए उसे कहते हैं डेमागोगू। क्या कहा जाता है? डेमागोगू कहा जाता है। लास्ट नेक्स्ट वर्ड देखिएगा।
वर्ड समझे? डेमागोगू, यस। वर्ड देखेंगे डेमोफोबिया। डेमोफोबिया का मतलब क्या होता है? फोबिया का मतलब डर, फियर, ठीक है, और एबनॉर्मल फियर ऑफ डेमो का मतलब पीपल, जो ना भीड़ में जाने से बड़ा कतराता हो, जिसको पसंद ना हो भीड़। ऐसे कुछ लोग होते हैं जिन्हें भीड़ से दूर रहना है, भीड़ से बड़ा ही डर लगता है, फोबिया है। अगला वर्ड हो गया इसका उल्टा, P H I L E, phile का मतलब होता है लव, तो हम बोलेंगे लव फॉर क्राउड, जिसे लोगों के बीच में रहना पसंद हो, जिसे भीड़ में रहना पसंद हो, उसे हम कहेंगे demophile. Last word is democide. ध्यान से देखिए, साइड का मतलब किलिंग और डेमो का मतलब पीपल, ठीक है। आपकी टोन बहुत अच्छी लगती है, कैसी टोन है वैसे मेरी? बर्थडे के दिन आ, क्या भूल गई, मम्मी आएंगी? ठीक है, मम्मी से मिलवा देंगे, क्या दिक्कत है। The murder of any person और पीपल बाय अ गवर्नमेंट। हाँ, द मर्डर, देखिए थोड़ा सा फर्क हो गया इसमें। आप एक वर्ड सुनते हैं जेनोसाइड, सुना है? जेनोसाइड का मतलब भी यही होता है, पर थोड़ा सा फर्क है। जीनोसाइड का मतलब हो गया बहुत सारे लोगों की हत्या कर देना। अब यहां पर भी लोगों की हत्या तो है, पर ध्यान दीजिए बच्चे, लिखा है मैंने, मैंने बाय अ गवर्नमेंट, मतलब कि जो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट है, अगर गवर्नमेंट, सरकार ही, राजा ही अपनी प्रजा के कुछ लोगों को मरवा दे, उसे हम डेमोसाइड का नाम देते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, जीनोसाइड और डेमोसाइड एग्जैक्टली सेम नहीं होते। लोगों की हत्या, नरसंहार कर देना, वो अलग तरीके से होता है कि कोई किसी और पर्सन ने, पर अगर राजा नहीं करवा दिया, अगर गवर्नमेंट नहीं करवा दिया है, तो हम उसको बोलते हैं डेमोसाइड। क्या बोलते हैं? डेमोसाइड। पूरी बुक करा दो, पूरी बुक यहाँ तो नहीं करा पाएंगे, हाँ, पर एप्लीकेशन पे तो बहुत बार करा चुकी हूँ। हाँ, स्पेशल कास्ट के लोग, हाँ वो हम सुनते ही हैं बहुत बार, नरसंहार, जीनोसाइड की सिचुएशन आई, बहुत बार पता नहीं लगता हमें, डेमोसाइड की सिचुएशन भी बहुत बार आई, ठीक है। इंस्टाग्राम पे पीडीएफ डाला करें, इंस्टाग्राम पे तो नहीं डालते हैं, पर आपको टेलीग्राम पे तो मिल ही जाती है ना बच्चे, क्या? ऐप पर डेली क्लास होती है क्या? यस राज, स्पोकन की भी क्लास डेली होती है और vocabulary की भी क्लास होती है। vocabulary का नया Batch आपका 27 दिसंबर, फिर से मैं बता दूं, सिर्फ आपको 27 को है तो सिर्फ 10 दिन तक लिया करें, अदरवाइज फिर रिकॉर्डेड Batch लिया करें। पैसा फालतू का खराब नहीं करना है ना। क्या बता दें निशा, क्या पूछ रहे हैं? मजा आ रहा है पढ़ के, okay, nice teaching, thank you.
<laughs> डिस्काउंट नहीं मिलेगा। नहीं भाई, डिस्काउंट नहीं रखते। मेरा थोड़ा मुद्दा बहुत अलग है, मैं शिद्दत से पढ़ाती हूँ और जो फीस मुझे तो कम ही लगती है मेरी मेहनत के हिसाब से, मतलब ट्रू, मतलब मैं मेहनत करती हूँ यार, मैं कुछ ऐसा नहीं, मेरी किसी क्लास में भी आपको ऐसा, आपने मेरी एक दो दस तो है नहीं, बहुत क्लासेस पढ़ी हैं, आप मेरी यूट्यूब की किसी क्लास में देख लें, किसी भी क्लास में अगर मज़ा ना आए तो कह दो, किसी भी क्लास में एक कमेंट आज तक तो ठीक है, वो मेरी मेहनत का फल है, तो आज तक भी मैंने ये महसूस नहीं किया कि कभी भी स्टूडेंट्स को ऐसा लगा हो कि नहीं आ, पढ़ाने में कोई कमी है, मैं अपनी तरफ से कोई कमी रख रही हूँ, मेरी एनर्जी में कोई कमी है, मेरे कंटेंट में कोई कमी है, तो मुझे कभी महसूस नहीं हुआ। तो फिर उसके आगे फीस तो ठीक है, है ना, आप भी समझते हैं बात को। अगर जेन्युइन अगर आप पर्सन हैं तो दो मिनट सोच के देखिएगा, अगर कोई मेहनत करता है तो फीस मुझे नहीं लगता ज़्यादा है, पर मैं शिद्दत से पढ़ाती हूँ। मैं अपनी ज़िंदगी में एक चीज़, मेरी एक प्रॉपर लाइन है, मेरा प्रिंसिपल, करना है तो शिद्दत से करना है, वरना तो नहीं करना, पढ़ाना ही नहीं है। जिस दिन मुझे मजा आना बंद हो जाएगा पढ़ाने में, पढ़ाना छोड़ दूंगी, पर ऐसे नहीं पढ़ाऊंगी कि चल ठीक है पैसे के लिए पढ़ा रहे हैं, नहीं, पैसे के लिए नहीं पढ़ाऊंगी भाई। जब तक मुझे मजा आएगा मैं तब तक पढ़ाऊंगी, जब आना बंद हो जाएगा ना छोड़ दूंगी। शिद्दत के बिना मैं कोई काम नहीं करती हूँ, छोड़ देती हूँ उसे। आपसे भी ये कहती हूँ, अगर पढ़ने में मजा आ रहा है तो पढ़ा करो, वरना तो तुरंत छोड़ दिया करो, कोई फायदा नहीं है। हाँ तुम्हें बताऊं मैं क्या, इससे क्या फर्क पड़ता है लव मैरिज करनी चाहिए अरेंज मैरिज, क्या मतलब मैं क्या पढ़ा रही हूँ, तुम कहाँ लव मैरिज अरेंज मैरिज, भाई देखो कोई सी भी कर लो तो मतलब बननी तो है नहीं, चाहे लव मैरिज कर लो तब भी मतलब ठीक ठाक किसी की नहीं चलती, चाहे अरेंज कर लो उसमें भी किसी की ठीक ठाक नहीं चलती। तो मेरे ख्याल से अरेंज में फ़ायदा है, क्योंकि लव मैरिज में दो तरफ से संकट आ जाएंगे, घर वाले भी कहेंगे कर ली अपनी मर्जी से, और वहाँ तो बननी तो थी नहीं, वो तो किसी की नहीं बनती, किसी की भी नहीं, ठीक है। तो मेरी मत मानो, तुम्हारा जो मन करे ऐसा करो तुम। वर्ड देखो एपिडेमिक, ये मेरा कंसर्न है, आपका अपना कंसर्न हो सकता है, सबका अपना अपना कंसर्न है जी। एपिडेमिक, एंडेमिक एंड पैंडेमिक, इन्हीं वर्ड्स की मैं बात कर रही थी, तीनों वर्ड्स को एक बार ध्यान से देखिएगा। एपिडेमिक का मतलब एक छोटी सी भाषा में समझाती हूँ, इधर देखो, इतना बड़ी ग्रंथ ग्रंथ से अच्छा है देखिए, एक मैंने ये छोटा सर्कल बनाया, ठीक है, एक मैंने इससे थोड़ा बड़ा सर्कल बनाया, एक ये मैंने इससे बड़ा थोड़ा और बड़ा सर्कल बना दिया, ठीक है। तो देखिएगा ये इससे बड़ा, ये इससे बड़ा, ये इससे बड़ा, तो कम क्षेत्र में एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के अंदर जो बीमारी फैलती है ना, उसे हम कहते हैं एंडेमिक, मतलब कि जो ई एन से शुरू होता है। अरे दो मिनट गौर से सुन लो, फिर आप गलत करेंगे कि कहाँ एंडेमिक, कहाँ एपिडेमिक और कहाँ पेंडेमिक। ध्यान से बस एक दो मिनट सुनिए। एंडेमिक, दूसरा इससे थोड़ा बड़ा क्षेत्र है, है ना, उसे बोलेंगे हम एपी, एपिडेमिक। एंड जो थर्ड वन आपको नजर आ रहा है ना, सबसे बड़ा, जैसे कि कोरोना था वर्ल्ड वाइड फैल गया, तो इसके लिए आप लगाएंगे पेंडेमिक। गौर से देखिएगा, अगर एक पर्टिकुलर समुदाय, एक पर्टिकुलर पीपल्स की बात, पीपल की बात की, तो मैं बोलूंगी एंडेमिक, उससे थोड़ा बड़ा एपिडेमिक और सबसे बड़ा पेंडेमिक। बस यही लिखा है, ये पूरी गाथा इसी बारे में है ना। यूपी सुपर टैट देना है, अंग्रेजी नहीं आती है। अ, भावेश जी, ओके जी भावेश, ठीक है, ओके, हाँ अंग्रेजी नहीं आती है। बच्चे आप अगर आपके एग्जाम में तीन चार महीने का टाइम है तो एक मौका आप, आप वीडियोस देखें मेरी तो हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं है, एकदम Basic से ही मैं चीज़ें सिखाती हूँ। हम्म? अरे भाई हाँ हाँ हाँ, बच्चे भी मेरे दो बस, बस पागल हो, एक आध तो मतलब एकदम दिमाग में सनक पना लेके बैठा है, बस शादी करवानी उसको मेरी, ढूंढो लड़के ढूंढो, बढ़िया बढ़िया रिश्ते, फोन नंबर नहीं, फोन नंबर तो नहीं देंगे पर भेज देना, बढ़िया बढ़िया रिश्ते भेजना शुरू कर दो, ठीक है, मेरी मम्मी भी खुश हो जाएगी। पेंडेमोनियम, पेंडेमोनियम का मतलब क्या होता है? पेन का मतलब ऑल, और ये जो डैम वर्ड है ये तो हमें पता ही लग गया किससे रिलेटेड है, पीपल से रिलेटेड है, राइट। तो हम देखेंगे पेंडेमोनियम का मतलब क्या हुआ। पेंडेमोनियम का मतलब हो गया वाइल्ड एंड नॉइसी डिसऑर्डर और कंफ्यूजन। भाई सब के सब, पेन का मतलब ऑल, ऑल मतलब ये बंदा भी, एक ये भी, देखो कैसा बहुत सारे लोग मैंने यहाँ पर बना दिए। ये एक हॉल था, इस हॉल में भर गए हमने, पूरे भर लिए। जैसे मान लो कोई शादी पार्टी हो रही है तो किसी को किसी की सुनाई नहीं आती, समझ ही नहीं आता कौन क्या कह रहा है, तो सारे के सारे ऑल पीपल इकट्ठे हो गए एक हॉल के अंदर, तो क्या क्रिएट होगा? अप्रोर क्रिएट होगा, कंफ्यूजन क्रिएट होगा, वी कैन से डैट कि बहुत ज्यादा डिसऑर्डर फील होगा, बहुत ज्यादा शोर। मैं कह सकती हूँ पेंडेमोनियम का मतलब होता है शोर, कैओस एक टाइप का, ठीक है। तो कैओस का मतलब क्या हुआ? अ, जैसे कि, अ, हम बोले कोई अप्रोर सा, कंफ्यूजन सा क्रिएट हो जाता कि कौन क्या कह रहा है कुछ समझ ही नहीं आ रहा, तो जब कौन क्या कह रहा है कुछ समझ ही नहीं आ रहा उसे हम कहेंगे पैंडेमोनियम, राइट। ऑफलाइन भी पढ़ाती हूँ, यस यस ऑफलाइन भी पढ़ाती हूँ। <coughs> कोई मैं शिक्षा मित्र हूँ, यूपी टेट नहीं निकाल पाऊंगी, मतलब मैं समझी नहीं शिक्षा मित्र एंड ऑल क्या होता है।
इंस्टाग्राम पे मेरी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लीजिए बेटा, कर तो लेते होंगे, अ, कोई रह गई होगी तो चेक कर लेंगे, हम कर ही लेते हैं। मैम बिल्कुल स्टार्टिंग से, बिल्कुल स्टार्टिंग से Batch शुरू होगा मंडे से, मंडे से एकदम स्टार्टिंग से, एकदम Basic से शुरू होगा ना। ओके, और कोई क्या प्लीज रिप्लाई, मतलब समझ ही नहीं आता। आप एक काम करा करें ना, कुछ आपका कोई ऐसा क्वेश्चन रहा करे तो आप, आ, कमेंट बॉक्स में बाद में छोड़ दिया करें। अगर कोई ऐसा जेन्युइन कुछ होगा तो मैं नेक्स्ट डे उसका रिप्लाई करना शुरू कर देती हूँ। शुरू में एक काम करते हैं, कोई भी आपका कुछ भी आपकी कोई प्रॉब्लम रहती है पढ़ाई से रिलेटेड, कोई भी क्वेश्चन है आपका, तो आप कमेंट बॉक्स में छोड़ दिया करें। जैसे आज सैटरडे है तो मैं मंडे को मिलूंगी आपसे रात को 9 बजे, ठीक है, मंडे को मिलूंगी रात को 9 बजे, ओके। पहली बात तो ये सुन लो। दूसरी ये कि उस दिन फिर ऐसा क्या करेंगे, जिसका भी जेन्युइन कुछ क्वेश्चन या फिर समस्या रहेगी, आ, पढ़ाई से रिलेटेड, कोई भी आपको किसी तरीके का गाइडेंस की आवश्यकता होगी तो फिर हम, अ, वहाँ पर डिस्कस कर लेंगे नेक्स्ट डे। मतलब कि जैसे आप सैटरडे है तो मंडे को हम मिलके पहले एक बार ये देख लेंगे, ओके। स्पोकन का क्लास 4 जनवरी से होगा, आप उस Batch को अभी से भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वर्ड देखते हैं, नेक्स्ट वर्ड देखें। नेक्स्ट वर्ड है मेरे पास बायो। बायो आपने सब्जेक्ट सुना होगा, बायोलॉजी, राइट, सबने सुना है बायोलॉजी। बायोलॉजी सब्जेक्ट का मतलब क्या है? बायोलॉजी के अंदर आप स्टडी करते हैं किसकी? बायो की। और बायो का मतलब होता है लाइफ। लाइफ की स्टडी है, जानवरों की हो तो उनको हम क्या बोलेंगे, इंसानों की हो, वो बायोलॉजी के अंदर हम करते हैं स्टडी। तो बायो का मतलब लाइफ होता है। मुझे बताइए ये जितने भी वर्ड यहाँ लिखे हैं, 5 और 5 10, इन 10 वर्ड को ध्यान से देखिए और अपनी नज़र को तेज करके मुझे बताइएगा इन सारे वर्ड्स के अंदर कुछ कोई एक वर्ड है जो कॉमन है। गौ-, गौर करिए, बायो वेस्ट, बायोटेक, एम्फीबियन। एम्फीबियन के अंदर भी आप कंफ्यूज हो सकते हैं, पर बायो है, बी आई ओ ए एन है, बी आई ओ और ए एन मिलकर इसने बना दिया है बी आई ए एन, ठीक है। वर्ड देखिएगा, इसके अंदर भी बायो है, ओके, इसके अंदर भी बायो है, इसके अंदर भी बायो है, इसके अंदर भी बायो है। बायो वेस्ट, बायो वारफेयर, बायोटेक, ये वर्ड हमने सुने होंगे। ये सारे के सारे वर्ड किससे रिलेटेड हैं? लाइफ से रिलेटेड है। इंग्लिश नहीं आती है, इंग्लिश पर आ, बच्चे जो भी है अभी मैं नहीं आपका रिप्लाई कर पाऊंगी। मैंने बोला जिसका भी जेन्युइन क्वेश्चन रहेगा तो मंडे को हम लेंगे, मंडे को मैं रात को 9 बजे मिलूंगी, सबसे पहले आपके कमेंट्स या क्वेश्चन का रिप्लाई दूंगी, ठीक है। बायो है, यस बायो है, सबने मुझे बता दिया है।
बायो कॉमन वर्ड यहाँ पर है, न्यू है, ठीक है, न्यू है तो चैनल सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, तभी आपको कमेंट में जाने का मौका मिला होगा, तो पुराने हो जाएंगे आप, मंडे को फिर से क्लास देख लीजिएगा, ठीक है। देखो ऑटोबायोग्राफी वर्ड समझते हैं, वर्ड देख लिया आपने सारे के सारे, मैं इनको अभी डिस्क्राइब करती हूँ। पहला वर्ड देखिएगा ऑटोबायोग्राफी। ऑटोबायोग्राफी को अगर मैं ब्रेक करूं तो आप पाएंगे ऑटोबायोग्राफी, ऑटो मतलब सेल्फ, बायो मतलब लाइफ, ग्राफी मतलब लिखना। हम बोलेंगे an account of persons the life written by that self. बेटे आत्मकथा सुने हो, आत्मकथा खुद के जीवन के बारे में, खुद के जीवन के बारे में लिखना क्या कहलाता है? ऑटोबायोग्राफी। जो आत्मकथा आप बोलते हैं उसका इंग्लिश है ऑटोबायोग्राफी। जो आप बोलते हैं बायोग्राफी, बायोग्राफी का फिर क्या मतलब होता होगा मैम? अगर मैं इसमें से ऑटो हटा दूं, अगर मैं इसमें से ऑटो हटा दूं तो आप पाएंगे बायोग्राफी। बायोग्राफी का मतलब क्या होता है? खुद के बारे में नहीं, सिर्फ किसी के जीवन के बारे में लिखना, जिसे आप हिंदी में कहते हैं जीवनी। क्या कहते हो? जीवनी। सुना होगा जीवनी। तो बायोग्राफी का मतलब किसी ने भी लिख दी है, मतलब ये कोई पक्का नहीं कि उस बंदे ने लिखी है। अगर आपने अपनी स्टोरी खुद लिखी है तो वो ऑटोबायोग्राफी है, किसी और ने लिखी है तो वो बायोग्राफी है। हम सुनते भी हैं, आ, जैसे आपके मूवीज वगैरह आजकल बनने लगी हैं, बायोग्राफी बहुत बनने लग गई है ना, बहुत खतरनाक पढ़ाते हो, खतरनाक जहर वाला पढ़ाते हो, अरे बाप रे, जहर और खतरनाक, इसे पॉजिटिव समझूं या नेगेटिव? I know आप पॉजिटिव ही कह रहे हैं। देखिएगा एम्फीबियन वर्ड समझिएगा, एम्फीबियन कैसे बना? एम्फीबियन का मतलब होता है एक एनिमल जो दोनों जगह रह सकता हो। एम्फी का मतलब टू होता है, बायो का मतलब लाइफ होता है, जो रह सकता है दो जगह, कहाँ कहाँ? एक तो वाटर में और लैंड में। बताइए कौन रह सकता है, बता सकते हैं? एसएसबी का प्रिपरेशन, हाँ आप स्पोकन बैच से आप उसको, आपको हेल्प मिल जाएगी अगर आप एनडीए की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। मुझे बताइएगा ऐसा जंतु जो आ, पानी और लैंड दोनों पर रह सकता है, कौन है? मेंढक। हाँ जी, उसी की बात चल रही है। एम्फीबियन होते हैं, एम्फी मतलब दो, बायो मतलब लाइफ, जो दोनों जगह रह सकते हैं, लैंड में भी रह सकते हैं, वाटर में भी रह सकते हैं। वर्ड देखिएगा माइक्रोबायोलॉजी। माइक्रोबायोलॉजी एक ब्रांच है। माइक्रोबायोलॉजी का मतलब होता है a science that studies extremely small form of life, क्योंकि माइक्रो का मतलब तो छोटा होता है, बायो का मतलब लाइफ होता है, मतलब कि एक साइंस जिसमें हम स्मॉल फॉर्म्स ऑफ लाइफ की, टर्टल सबने लिखा, अच्छा स्नेक, और कोई क्रोकोडाइल, हाँ जी क्रोकोडाइल, तो ये सब एम्फीबियन है। माइक्रोबायोलॉजी एक ब्रांच है, बायोलॉजी की एक ब्रांच है। माइक्रो वर्ड ऐड हो गया है, माइक्रो का मतलब है छोटा, तो स्मॉल फॉर्म्स ऑफ लाइफ का जहां स्टडी किया जाता है उसे हम माइक्रोबायोलॉजी कहते हैं, ठीक है। अगला वर्ड है एरोबिक। एरोबिक का मतलब एयर का मतलब एयर और बायो का मतलब life. Using oxygen for respiration, जीने के लिए ऑक्सीजन का प्रयोग करना, एयर का प्रयोग करना क्या कहलाता है? एरोबिक कहलाता है। अगला वर्ड ध्यान से देखिए, बायोस्फीयर। वर्ड देखिएगा स्फीयर। स्फीयर क्या होते हैं? हम सोचेंगे the part of earth, अर्थ का वो पार्ट जहां पर क्या हो, बायो हो, जहां पर लाइफ एग्जिस्ट करती है। जैसे कि हम, तो हम कहाँ हैं? हम बायोस्फीयर के अंदर है। एक ऐसा सर्कल, ऐसा पार्ट एयर का जिसमें लाइफ हो, उसे बायोस्फीयर कहा जाता है। वर्ड समझिएगा बायो वेस्ट। बायो मतलब तो लाइफ से रिलेटेड, आप जितने भी, अ, सब्जियां हैं, फल हैं, उनके जो छिलके हैं वो सब क्या है? वेस्ट हैं। कौन सा वेस्ट है? बायो वेस्ट है। आप वर्ड सुनिएगा बायो वेपन, बायोलॉजिकल वेपन, जैसे कि वायरस को बोला गया, जैसे ऐसा सुनने में आया था कि चाइना नहीं छोड़ा है, या फिर आगे आगे ना ये बंद हो जाएंगी। सच भी है, ये बॉम्ब बॉम्ब की लड़ाई बंद हो जाएगी, सैनिक वैनिकों वाली आर्मी वार्मी बंद हो जाएगा। क्या शुरू हो गया है? बायो वेपन शुरू हो गए हैं, मतलब कि वायरस छोड़ देना। बहुत सारी मूवीज हम हॉलीवुड की देखते भी हैं जिसमें बायो वेपन के ऊपर बहुत सारी मूवीज बनी होती हैं। तो बायो वेपन, वायरस, लाइफ वाला वेपन जिसमें लाइफ हो, तो उसे बोलेंगे बायो वेपन। वर्ड देखिएगा बायो वॉरफेयर, बायोलॉजिकल वॉर, अभी उसी की बात कर रहे हैं। जो बायो वेपन यूज किए जाएंगे, वो जो लड़ाई होगी उसे कहेंगे बायो वॉरफेयर। अगला वर्ड है बायोटेक, बायोटेक्नोलॉजी, ये भी आपका एक ब्रांच है, ठीक है। अगला वर्ड है बायोप्सी, यही सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड मैं यहाँ पर बोलूंगी। बायो का मतलब लाइफ, बायोप्सी का मतलब समझिएगा, आ, जैसे, आ, जैसे मान लो किसी टिश्यू में प्रॉब्लम हो गई, किसी ऑर्गन में प्रॉब्लम हो गई है बॉडी के, तो उस टिश्यू को कट करके रिमूव करके टेस्टिंग पे भेजा जाता है कि बीमार क्यों है। जैसे हम कैंसर वगैरह के टिश्यू होते हैं, कैंसरस सेल जो है, कैंसर के लिए बायोप्सी की जाती है। देखिए समझिएगा, ये ऑटोप्सी नहीं है, ध्यान दीजिएगा। ऑटोप्सी क्या होती है? ऑटोप्सी बच्चे क्या है? जब किसी शव का परीक्षण किया जाए, मतलब कि मरे हुए का ये पता लगाना कि इसका डेथ का रीजन क्या रहा, डेथ का कारण क्या है, तो उसे हम ऑटोप्सी कहते हैं। बायोप्सी क्या हो गया? बायो का मतलब तो लाइफ है, तो किसी लिविंग टिश्यू को कट करके बॉडी में से उसे टेस्टिंग पे भेजा जाता है कि बीमारी क्या है, तो उस बीमारी का पता लगाने के लिए आप क्या कहते हैं? बायोप्सी कहते हैं, ठीक है।
कितने रुपए में मिलेगा और कहाँ पर मिलेगा? अरे रे, कितने रुपए में मिलेगा और कहाँ पर मिलेगा? सो स्वीट ऑफ यू। रुपए में तो ज़्यादा नहीं मिलेगा, ओनली वन थाउजेंड का ही हमारा कोर्स है, मतलब मेरा कोर्स है। कोर्स तो आपको और भी मिल जाएंगे। कहाँ मिलेगा? आप एक ऐप डाउनलोड करिए प्ले स्टोर में जाके, Ocean Gurukuls, वहां पर आपको बैच मिल जाएंगे। भाई सत्ताईस दिसंबर के बाद फिर बैच फरवरी में आएगा, है ना, तो फिर बीच में फिर आप लोग परेशान हो जाते हैं, कॉल्स वगैरह करते रहते हैं कि, अ, कब आएगा लाइव बैच या कौन सा ले लें या कुछ, तो उन लोगों के लिए अगले दस दिन तक आप इस बैच को लें, उसके बाद ना लें। आपने जॉब क्यों छोड़ दी? हम लोगों को तो मिलती ही नहीं है। जॉब में पैसे कम मिलते थे इसलिए छोड़ दी। केशव जी कहते हैं मेरी वीडियो देखने के बाद उन्हें इंग्लिश इजी लगने लगी है। ठीक है, तो फिर देखो दबा के, सारी देख रहो, ईजी हो जाएगी, खत्म। जिस जो चीज़ तुम्हें खौफ देना, परेशानी दे, संकट दे, सबसे पहले उसको ही आने दो, आजा भाई। और आजा जैसे अगर आपको इंग्लिश खौफ देती है तो सबसे पहले उसे ही देखो, उसे ही पढ़ो और याद होगी। और अब तो देखिए पहले ही कुछ और जमाना था तो गाइडेंस नहीं मिलती थी अपने को बुक्स या यूट्यूब। देखिए आपके पास तो बहुत, आप एक अच्छे युग में हैं, आप मानती हूँ कंपटीशन बढ़ गया है, पर आपके लिए अवेलेबिलिटी भी तो बढ़ गई है ना। आपके पास अब चीज़ें बनी बनाई हैं सब कुछ, आप खुद से आपको पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। मैं हूँ, मैं बोल रही हूँ, आपको मैंने बोला, वर्ड्स आपको याद कराए, तो ये सब अवेलेबिलिटी भी तो बढ़ गई ना बच्चे, है ना। कंपटीशन जरूर बढ़ा है। ये कौन सी बुक है? नहीं बच्चे खुद से मत पढ़िएगा, word power बुक है जो मैं अभी आपको पढ़ा रही हूँ, खुद से मत पढ़िएगा कोई भी बच्चा, क्योंकि बहुत मोटी बुक है और आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि कहाँ से कैसे पढ़ना है। वो मैं आपको पढ़ाऊंगी, आप मत करिएगा। एमपी चैट की इंग्लिश तो मैं नहीं पढ़ाती बच्चे, मेरा बेसिकली competitive Exams और स्पोकन का ही बातचीत चलते हैं, वही बातचीत मेरे लिए बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। अगर आपका कोर्स मैच करता है तो आप ले सकते हैं, बाकी मैंने सिलेबस नहीं देखा। फुल कोर्स अगर आप लेना चाहें तो ग्रामर का कोर्स आपको मिल जाएगा। सर बहुत बेहतरीन ग्रामर पढ़ाते हैं, आपने देखा भी होगा अमन सर की वीडियोस आपको यूट्यूब में स्क्रॉल करेंगे आपको मिल भी जाएंगी, अमनदीप राविश, और हमारे ही चैनल पर उनकी वीडियोस हैं, आप उन्हें एक बार देख लीजिएगा, देखने के बाद परचेज कर लीजिएगा, पर ऐसे नहीं, पर ऐसा ना हो कि मैम ने बोला है, पर मैं बोलती हूँ जो भी मैं कभी आपको बोलूँगी ना कि उसका कोर्स ले लीजिए उसका, मैं एकदम जेन्युइन बात ही बोलूँगी। अगर आपको ग्रामर का कोर्स लेना है तो अमन सर का बैच आप ले लीजिए, एप्लीकेशन पे ही आपको मिल जाएगा। पहले आप उनकी वीडियोस भी देख सकते हैं, बहुत बहुत शानदार वो पढ़ाते हैं भाई, एकदम बेसिक से। हाँ जी बिल्कुल बेसिक से ही तो पढ़ा रहे हैं, क्यों ये तो बहुत एडवांस मामला था, समझ नहीं आया क्या बच्चे? कितना ही मैं कोई भी कुछ भी पढ़ाऊँ आपको एकदम Basic से, मैं कोई सी वर्ड को ऐसे करती ही नहीं कि आता होगा ना तुम्हें नहीं। और बताइए किसी और का कोई क्वेश्चन बताओ, क्या क्वेश्चन? मैं क्लास इलेवेंथ में हूँ, क्या मैं Batch ले सकता हूँ? नहीं नहीं, तुझे कोई ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं बेटा, मत लो। टेंथ इलेवेंथ में क्या करोगे क्लास लेके? नो, पढ़ाई पे ध्यान दो आप अपना, ट्वेल्थ दें, है ना। किस किस चीज़ का प्रिपरेशन हम कर सकते हैं इससे? आप अगर एसएससी का प्रिपरेशन कर रहे हैं किसी भी एग्जाम का, C H S L, C P O, M T S, and, uh, उसके अलावा हम बात करें अगर आप स्टेट एग्जाम्स कोई भी दे रहे हैं जिसमें आपकी इंग्लिश आती हो, इंग्लिश कुछ अलग नहीं होती किसी भी एग्जाम की, बैंकिंग की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर डिफेंस में आप N D A, C D S, F KAT किसी का भी प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश आती हो, तो वो सब आपका कवर हो जाएगा मेरे इस Batch में। हाँ, और कोई क्वेश्चन? भावेश भी बोल दो, लो भावेश भावेश भावेश, और बोलिए, नाम लिख दूं? Ma'am you are very unique, thank you, thank you very much. CDS के लिए भी है, बिल्कुल सीडीएस के लिए तो सबसे ज़्यादा, सीडीएस के लिए आप मेरा Batch ले सकते हैं पूरा, कोई दिक्कत नहीं आएगी जब आप एग्जाम देने जाएंगे। चार जनवरी को आप लाइव आएंगे क्या? आप लोग आएंगे क्या? ये क्वेश्चन मैं आपसे पूछूं तो आप लोग आएंगे? आएंगे तो फिर ऐसे थम्स अप भेज देना, मेरे को भी पता लगना चाहिए ना कितना प्यार है आपकी तरफ से। वो खैर मैं चार जनवरी को ही देखूंगी, अभी आप वादा करके भूल नहीं जाना। मैं वादा करके कभी भूली हूँ आपसे? क्लास लेती हूँ मंडे वेडनेसडे सैटरडे, कभी भूलती हूँ? कोई बहुत इमरजेंसी आ जाए इन डैट सिचुएशन। आएंगे? ओके ठीक है, तो उसी दिन मिलेंगे। शॉपिंग हो गई आपकी? <laughs> हाँ हो गई, छुट्टी लिए थे ना, अभी लेंगे छुट्टी, एक तारीख को कर लेंगे हम शॉपिंग, ठीक है। मैरी क्रिसमस आपको भी, खुश रहिए। ठीक है, डन डन डन, सबके थम्स अप मेरे पास पहुंच गए हैं। क्लास कैसी लगी उसके लिए लाइक भी दबा दिया करो ताकि समझ में आए मुझे कैसा पढ़ाती हूँ मैं। देखिए बहुत लोग कहते हैं बहुत टाइम से पढ़ा भी रही हूँ कि हाँ ठीक पढ़ा लेती हूँ, पर फिर भी मैं हर क्लास में जानना चाहती हूँ कि आज मैंने कैसा पढ़ाया, क्योंकि आपका कहना कि मैंने कैसा पढ़ाया वो मेरे लिए मोटिवेशन है, वो मेरे को अगले कल सुबह उठ के फिर से आप लोगों के लिए काम करने की फिर से प्रेरणा देगा। मैं हर क्लास में ऑफलाइन में भी पूछती हूँ कि तुम्हें कैसा लगा पढ़ के, और मतलब ऐसा सब टीचर्स लोग कहते हैं मैम आपको अब कोई ज़रूरत नहीं है, आप ये क्वेश्चन मत पूछा करें। मैंने कहा नहीं, हम कभी भी अपने आप को परफेक्ट नहीं कह सकते। इंसान हर टाइम अपने अपने लिए कुछ सीखता रहता है, हर दिन कुछ सीखता है और हर दिन कुछ इम्प्रूव करता है, तो परफेक्ट तो वो कभी नहीं हो सकता। इसलिए मैं आपसे डेली एक क्वेश्चन करती हूँ कि क्लास कैसी लगी।
बहुत अच्छी लगी है, ठीक है, so sweet of you, thank you. You are best teacher. No no no, I am not best. Best मत कहिए, बेस्ट कोई नहीं होता, सब टीचर बेस्ट हैं। मेरे जो टीचर थे वो मुझसे भी बेस्ट थे, तो बेस्ट कैसे हो गया? आप मुझसे भी बेस्ट बनेंगे तो फिर बेस्ट कैसे हो सकता है कोई? हम्म? चलें फिर, जाएं फिर, इजाज़त दें, चलते हैं और आपको मिलते हैं हम। कब मिलेंगे? कब मिलेंगे? मंडे रात नौ बजे। ओके, या best best best, thank you thank you thank you very much. PDF के लिए बच्चे आप टेलीग्राम चैनल है मेरा, Ocean Gurukuls नहीं। पीडीएफ के लिए आप सुमन इंग्लिश, आप टेलीग्राम चैनल पे जाइएगा, सुमन सूर्यवंशी नहीं, सुमन सूर्यवंशी से आपको इंस्टा है, टेलीग्राम पे सिर्फ आप सुमन इंग्लिश डालेंगे वहाँ पे मिल जाएगा आपको। और एप्लीकेशन आपकी जो चैनल का नेम है वही आपके एप्लीकेशन का नेम है, Ocean Gurukuls. मैं एप्लीकेशन तो आप डाउनलोड कर ही लीजिए, मतलब बैच ना भी लें तो उसके लिए मैं बताती हूँ। मैं कुछ ऐसा प्लान कर रही हूँ कि आप लोगों के लिए कोई आपको फ़ायदे के लिए, जिनका भी अभी एग्जाम्स हैं उनके लिए कुछ लाने वाली हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, मेरी त, मेरा नहीं रहेगा किसी और का। तो कुछ आपके लिए कुछ एक्स्ट्रा हम लाने वाले हैं, तो उस पर आप डाउनलोड कर लें, वहाँ पर वो चलेगा। कोशिश करेंगे, अभी प्लान आउट कर रहे हैं, कुछ चीज़ें आपके लिए लाई जाएँ, ठीक है, तो वो आप डाउनलोड ही कर लें तो बेटर रहेगा। ओके, स्पोकन का बैच कब आएगा? स्पोकन का बैच चार जनवरी से शुरू है, फोर्थ ऑफ जनवरी। आप अभी भी मिल जाएगा वो पैकेज आपको, उस पैकेज में जाके आप अभी से उसको परचेज़ कर सकते हैं और चार जनवरी को कर लीजिएगा या बाकी चार जनवरी को तो अपन बहुत बिजी रहेंगे, तो पहले ही कर लेना। आप लोग भी बिजी रहेंगे ना मेरे साथ। सब याद हो गए हैं क्लास में, जो अगर आज पढ़ाया जो सब याद हो गया तो वो मुझे बता दीजिएगा। जो लोग बाद में वीडियो देखते हैं वो भी मुझे बताना ना भूला करें, उन्हें भी पढ़ाती हूँ मैं, वो भी पढ़ते हैं मुझसे, तो उन्हें भी बताना चाहिए मुझे कि कैसा लगा, समझ आया। चलो ठीक है, अपना ख्याल रखें, बाय बाय, मिलते हैं मंडे को रात को नौ बजे, ठीक है। Good night to all of you. और आपके इतने प्यारे प्यारे मैसेजेस के लिए बहुत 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 थैंक यू।